आज के वीडियो Stock Market से रिलेटेड है। आज हम लोग Stock Market में हेजिंग कैसे किया जाता है इस पे हम लोग बात करेंगे। बहुत नाम सुना होगा कि F I I, D I I, बड़े-बड़े इन्वेस्टर जो होता है वो अपने आप को हेज करके रखते हैं, क्योंकि अगर हम लोग हेजिंग ना करें तो मार्केट में हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, मार्केट से हम लोग किसी भी टाइम एग्जिट कर सकते हैं। बिल्कुल सही सोचा है, लेकिन बहुत कम ही लोग जो है वो सही तरीके से हेज करना सीखते हैं। या आप देखते हो, मैंने भी वीडियो बनाने से पहले दो चार वीडियो देखा कि देखते हैं कि क्या लोग बोलते हैं इस पर, तो एक चीज़ देखा गया कि कंप्लीट तो कोई बोलता नहीं है, और ऊपर से इतना डराएंगे कि इतना कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है कि ये एक रिटेल इन्वेस्टर नहीं कर पाएंगे, ये सिर्फ बड़े-बड़े लोगों की बात है वगैरह वगैरह बहुत सारे चीज़ है। ऐसा कुछ नहीं है, बहुत सिंपल सा टेक्निक है हेजिंग। हेजिंग कुछ है ही नहीं, रिस्क को मिनिमाइज करना। होने वाले जो लॉस है उसको अगर हम लोग रिड्यूस करें किसी एक एक्शन से, किसी एक ट्रेड से, तो उसको हम लोग हेजिंग बोलते हैं। तो इसी पे हम लोग कंप्लीट बात करते हैं कि कैसे हेजिंग किया जाए। डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड्स के हेज पे हम बात करेंगे, रिस्क क्या होता है, रिटर्न कैसे, रिटर्न कैसे लिंक होता है आपके रिस्क से, क्या हमें हेज करना भी चाहिए, हेज नहीं करना चाहिए, इन सब बातों पे हम लोग डिटेल में बात करते हैं। आइएगा, तो सबसे पहले मैंने एक टॉपिक वाइज लिख के आया क्योंकि बोलते बोलते बीच बीच में कभी कभी मिस हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि क्या है हेजिंग, क्या है जो आप लोगों ने सुना होगा। रिस्क को मिनिमाइज करना, कोई भी एक एक्शन, कोई भी एक आपका एक्शन जिससे आप रिस्क को मिनिमाइज कर लेते हो, उसी चीज़ों को हम लोग हेजिंग बोलते हैं। जैसे बाइक ड्राइव करते हो, बाइक ड्राइव करते टाइम आप हेलमेट पहन के चलाते हो, ये हेलमेट जो पहनना है एक एक्शन है जो आपका लॉस होने वाला है, जो रिस्क है, एक्सीडेंट के रिस्क में जो आपका ज़्यादा नुकसान होगा, उस रिस्क को यानी कि उस लॉस को मिनिमाइज़ करते हो हेलमेट पहन के। तो हेलमेट पहनना एक हेजिंग करना है, सर का हेजिंग करना है जो कि होने वाले खतरे से बचाएगा आपका। एग्जैक्टली वैसे ही जब हम Stock Market में कोई ट्रेड लेता है तो हम लेते हैं तो उस केस में हमारा लॉस होने की जो पॉसिबिलिटी होती है उसको रिड्यूस करना किसी एक एक्शन से, कोई भी एक ट्रेड से, वो क्या कहलाता है आपका हेजिंग। बहुत सिंपल, कोई भी एक एक्शन जो कि आपको रिस्क को मिनिमाइज करे उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, हेजिंग बोलेंगे, बस सिंपल। अब देखिए रिस्क जो होते हैं, आप कह रहे हो कि हम लोग रिस्क को मिनिमाइज करेंगे तो पहले ये तो पता हो कि रिस्क हमारा कितने टाइप्स के होते हैं मार्केट में। याद रखेंगे मार्केट में दो टाइप्स के रिस्क होता है, एक होते हैं सिस्टमेटिक रिस्क और एक होते हैं अनसिस्टमेटिक रिस्क। ठीक है, दो तरह के रिस्क से रिस्क से आपको बचना है Stock Market में। अब पहले इसको समझिए। जैसे किसी एक इंडिविजुअल कंपनी के अपने फैक्टर की वजह से उस कंपनी के शेयर प्राइस डाउन जाता है या अप जाता है, क्योंकि आपका नुकसान दोनों केस में हो सकता है, अप जाएगा तो भी नुकसान हो सकता है, डाउन जाएगा तो भी नुकसान हो सकता है। तो हम सिंपली ये कहते हैं कि किसी एक इंडिविजुअल कंपनी के अपने न्यूज़ की वजह से या अपने उसके इवेंट की, अपने कुछ भी एक मैनेजमेंट डिसीजन हो, उसके क्वार्टर का रिजल्ट हो, कुछ भी हो, उसकी वजह से अगर कोई आपको नुकसान होता है, यानी कि शेयर प्राइस में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन आ गया और उसकी वजह से अगर आपको नुकसान हुआ तो वो हो गया आपका अनसिस्टमेटिक। कोई एक ऐसा फैक्टर है जो कि गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया और उसकी वजह से शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट हो गए और उसकी वजह से आपको कोई नुकसान हुआ, वो है सिस्टमेटिक रिस्क। हो सकता है कुछ लोगों को एकदम से दिमाग में नहीं गया होगा। मार्केट में दो फैक्टर होता है, एक सिस्टमेटिक फैक्टर, एक unsystematic factor. Systematic factor entire market को अफेक्ट डालता है, अनसिस्टमेटिक फैक्टर इंडिविजुअल स्टॉक को इफेक्ट डालता है। जैसे गवर्नमेंट ने आज कोई डिसीजन लिया, आज आते हैं कोई गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने एक बड़ा सा अनाउंसमेंट कर दिया, कहते कि चलो ठीक है जी, जितने भी कॉर्पोरेट सेक्टर इसका कंपनी का जो टैक्स रेट है इसको कम कर दिया, जीएसटी में कुछ रिलैक्सेशन दे दिया, कुछ भी ऐसा न्यूज जो कि गवर्नमेंट ने बड़े स्केल पे इकोनॉमी के लिए लिया। अगर इस तरीके का कोई अगर डिसीजन लेता है गवर्नमेंट, तो उस डिसीजन की वजह से एक स्टॉक पे इफेक्ट नहीं आएगा, इंटायर मार्केट में इफेक्ट जाएगा और सारे के सारे स्टॉक जो होगा वो फ्लक्चुएट होगा। तो ये जो रिस्क था ये सिस्टमेटिक था, पूरे इंटायर मार्केट को अफेक्ट डाला। अब हम आते हैं इंडिविजुअल स्टॉक की बात करते हैं। आज आया कोई एक कंपनी ने अपना मैनेजमेंट का कोई डिसीजन दिया कि अच्छा जी हमारा सीईओ तो रिजाइन कर गया, या कुछ इंडिविजुअल कहते हैं अच्छा हमारे कंपनी के एक फैक्ट्री में बहुत बड़ा फायर हो गए, या कुछ एक ऐसा कहते, कुछ भी एक ऐसा न्यूज़ आता है जो इंडिविजुअल कंपनी को अफेक्ट डालता है, उसकी वजह से वो कंपनी का शेयर 10% नीचे चला जाता है, या कोई अच्छा न्यूज़ आता है, अनाउंसमेंट आता है, 10% कंपनी का शेयर जो है वो ऊपर चला जाता है। तो हम सिंपली ये कह सकते हैं वो जो फैक्टर था इंडिविजुअल फैक्टर वाले, that is the unsystematic factor, और उसकी वजह से जो आपका शेयर प्राइस में फ्लक्चुएशन आता है वो अनसिस्टमेटिक रिस्क कहलाता है, और जो गवर्नमेंट वाले जो न्यूज़ की वजह से जो होता है उसको हम लोग सिस्टमेटिक फैक्टर बोलते हैं। आपको मार्केट में दो तरह के रिस्क को हेज करना है, याद रखेंगे। अगर हेजिंग की बात करेंगे तो ये दोनों अलग-अलग चीज़ है, दोनों के लिए अलग-अलग तरीके से हेजिंग होता है। ये चीज़ हमेशा आपको याद रखना है, इसीलिए इन दोनों रिस्क को आपको सेग्रीगेट करना पड़ेगा। जब तक ये सेग्रीगेट नहीं होगा आप अपने आप को हेज नहीं कर पाओगे, क्योंकि देखो, अच्छा हमने कॉल राइटिंग किया, अच्छा एक कॉल बाई कर लो, हमने पुट राइटिंग किया, पुट बाई कर लो, हेजिंग हो गए। उस तरीके से हेजिंग करना, आप बिना एक लॉजिक का, बिना मतलब का हेजिंग किए जा रहे हो, आपको पता ही नहीं कि हो क्या रहा है, बस रटा रटाया तोते के जैसे एक ट्रेड ले लेते हैं और अच्छा हम तो हेज हो गए। ठीक है, हेज कौन सी वाले रिस्क हुए, वो सारा चीज़ों को आपको जानना है, तभी आप खुद से कर पाओगे।
एक होता है कि हम कोई चीज़ सीख के खुद उस चीज़ों को अप्लाई करें, एक होता है किसी ने बोला हम उसको मान लिया और उसके बेसिस पे हम आगे बढ़ते हैं। खुद से अगर किसी कोई एक्शन लोगे तो उस केस में आपको पता होगा कि हमने क्या सोच के लिया और क्या वो सोच अब मार्केट में एग्जिस्ट करता है या नहीं। क्योंकि अभी हम ट्रेड लेते हैं, अभी एक ओपिनियन होता है हमारा, पाँच मिनट के बाद हमारा ओपिनियन बदल चुका होता है, क्योंकि मार्केट में सिचुएशन बदल चुका होता है, ग्राफ का जो सिचुएशन होता है बदल चुका होता है। तो उस केस में आपको इमीडिएट आपके जो एक्शन है उसको रिवाइज करने पड़ेंगे और तभी पॉसिबल हो सकता है जब आप खुद इस चीज़ों को एनालाइज कर पाते हो कि हम क्या कर रहे हैं। वापस आइए, तो मार्केट में हमें दोनों रिस्क हेज करने की ज़रूरत पड़ेगी, एक सिस्टमेटिक और एक जो है वो अनसिस्टमेटिक। ठीक है, चलिए अब सबसे पहले रिस्क और रिटर्न की एक रिलेशनशिप भी जानिए। हमेशा याद रखिएगा, ज़्यादा रिस्क लोगे तभी आप ज़्यादा रिटर्न कमा सकते हो। अगर रिस्क चाहते हो कि हम कम करें तो रिटर्न भी ज़्यादा नहीं होगा। इस धोखे में नहीं रहना है कि हम रिस्क तो लेंगे नहीं और रिटर्न हम अनलिमिटेड कमाएंगे। अगर इस धोखे में जी रहे हो तो धोखे से बाहर आ जाइए, ऐसा पॉसिबल नहीं है मार्केट में। रिस्क लोगे तभी रिटर्न मिलेगा, रिस्क नहीं लोगे तो रिटर्न नहीं मिलेगा। मतलब आप अगर हेजिंग कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, रिस्क को मिनिमाइज कर रहे हो। तो याद रखना, रिस्क मिनिमाइज कर रहे हो तो छोटे से रिटर्न से संतुष्ट रहना, ना कि मुझे तो रातों रात करोड़पति बनना है, वो पॉसिबल नहीं है। और रातों रात अगर करोड़पति किसी को बनना है तो उसके लिए आपको रिस्क लेना पड़ेगा, लेकिन हेजिंग जो है वो रिस्क मिनिमाइज करने का टेक्निक है। इसीलिए अगर आपने रिस्क मिनिमाइज किया है तो याद रखेंगे कि आपने रिस्क मिनिमम किया है तो आपका रिटर्न भी क्या होगा, कम होगा। आप या तो रिस्क ज़्यादा लीजिए तभी आपका रिटर्न ज़्यादा होगा। ये एक, एक कहते हैं ना, एक यूनिवर्सल ट्रूथ जो बोला जाता है वो यूनिवर्सल ट्रूथ है, इसके अगेंस्ट कभी भी पॉसिबल नहीं है। धोखे में आप जितना जल्दी धोखे से बाहर आ जाओगे उतना अच्छा रहेगा। तो आइए एडवांटेज ऑफ हेजिंग, एक एक चीज़ एडवांटेज तो आपको पता ही है कि हम मार्केट से एग्जिट होने से बच जाते हैं। बहुत बार क्या होता है, जैसे मैंने एक दो बार दो वीडियो में कभी दिखाया भी है आपको, पास्ट के अगर वीडियो देखोगे तो जिस दिन नोटबंदी हुई थी, डीमोनेटाइजेशन, उस दिन मेरे एक जानने वाले ने 70 लाख का लॉस बुक करके मार्केट से एग्जिट कर गए और उनके बाद उन्होंने बोला कि छोड़ो ये मेरे नसीब में नहीं है। फिर बाद में कुछ दिनों तक उन्होंने मार्केट को छोड़ ही दिए। याद रखिएगा, वो जो अनहोनी है वो अनहोनी से आपको हेजिंग बचा सकता है। अगेन रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि आपको पता नहीं था, किसको पता था कि रातों रात आएंगे और उस केस में हमें इस तरीके के अनाउंसमेंट आएंगे, क्योंकि आपको पता होगा नोटबंदी के अगले ही दिन मार्केट मॉर्निंग में जब मार्केट ओपनिंग होती है तो बहुत बड़ा डाउनफॉल था, और वो जो बहुत बड़ा डाउनफॉल था उस केस में बहुत सारे लोगों ने लॉस किया और आप जो भी डेरिवेटिव में ट्रेड करते हैं फ्यूचर में खास करके उनको पता होगा कि जब आपका मार्जिन शॉर्टफॉल होते हैं तो आपको पैसे ऐड करना होता है। और डीमोनेटाइजेशन के अगले ही दिन सारे बैंक फ्रीज कर दिए गए थे, आप ऑनलाइन भी पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे, कुछ भी नहीं कर सकते। तो जब आपका मार्जिन शॉर्टफॉल होगी, लॉस तो हो गए, मार्जिन अगर शॉर्टफॉल होगी तो उस केस में आप पैसे डालने पड़ेंगे। पैसे डालने के लिए बैंक फ्रीज किया गया, आप पैसे डाल नहीं सकते, ब्रोकर आपको एग्जिट कराएगा। ब्रोकर ने सारे पोजीशन को मॉर्निंग में ही कट करके आपको एग्जिट करा दिया, आपका लॉस बुक कर दिए। और उस केस में और लॉस बुक कर दिया और उसके बाद मार्केट जो है वो रिवर्स हो गए, यानी कि प्लस में भी चला गया था। अब उस टाइम अगर मॉर्निंग में अगर उनको एग्जिट नहीं किया होता, अगर 70 लाख का लॉस बुक नहीं किया होता तो वो शाम तक पॉजिटिव में आ चुके होते। तो उस तरीके के अनहोनी से खास करके आपको बचाता है हेजिंग। तो हेजिंग का जो मेन एडवांटेज है, आपको मार्केट में बनाए रखता है, मार्केट से एग्जिट नहीं होने देगा कभी। जैसे मैं जिन दोस्त की, जब मैं अपने जानने वाले की जिसकी बात किया, ठीक है, वो कुछ लोग सोचेंगे कि सर आप अपने लिए तो नहीं बोल रहे जानने वाला का। मेरा लॉस उस दिन नहीं हुआ था क्योंकि मार्केट में मेरा कोई पोजीशन नहीं था, मैं कहीं बाहर गया हुआ था, डीमोनेटाइजेशन के दिन ही मैं यहाँ पहुँचा था, इसलिए मेरा पोजीशन नहीं था। अगर क्योंकि उस टाइम मैं भी ट्रेड करता था, एक्टिवली ट्रेड करता था, अगर शायद मैं अगर दिल्ली में होता तो शायद मेरा भी पोजीशन होता और उस टाइम अब क्या सिचुएशन होता मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं नॉर्मली बिना हेज ओवरनाइट पोजीशन नहीं रखता। ओवरनाइट पोजीशन का मतलब ये हुआ कि आज का ट्रेड लेना, कल एग्जिट करना। B T S T, S T B T जो होता है ओवरनाइट ट्रेड होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सेवन डेज, एक हफ्ते तक का पोजीशन लेके चलते हैं, जिसको स्विंग ट्रेड बोलते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं एक एक महीने तक अपना ट्रेड को होल्ड करके रखते हैं, वो पोजिशनल ट्रेड लेके बैठते हैं। तो मेरा नॉर्मली जो होते हैं वो ओवरनाइट ट्रेड होता है B T S T, S T B T. अगर इस तरीके का कुछ होता तो शायद मेरे को भी लॉस होता, लेकिन होता या नहीं होता नहीं पता, क्योंकि मैं हमेशा दो ट्रेड लेके चलता हूँ। अगर मैंने ऊपर की तरफ ट्रेड लिया है और मुझे थोड़ा सा भी अंदेशा होता है कि कुछ रिस्क लग रहा है मुझे, तो मैं नीचे का भी एक ट्रेड लेता हूँ। तो इसीलिए अगर मान लीजिए डीमोनेटाइजेशन के दिन मार्केट अगर बहुत नीचे जाता है तो ये जो मैंने अपसाइड पोजीशन लिया था उसमें अगर मुझे लॉस होगी तो डाउनसाइड जो पोजीशन होगा वो मुझे कम से कम बचाएगा, मार्जिन शॉर्टफॉल होने से तो ज़रूर बचा लेगा। तो यही चीज़ है, इसका एडवांटेज मेन चीज़ ये है कि आपको रिस्क को मिनिमाइज़ करेगा, मार्केट से एग्जिट नहीं कराएगा। ऐसा कोई दिन देखने को नहीं आएगा जिससे आपको लगे कि अब तो मेरा कैपिटल जो है वो जीरो हो गया। ये खास करके मेन बहुत बड़ा एडवांटेज है आपके हेजिंग का।
डिसएडवांटेज बस यही है कि जब भी आप हेज करते हो तो उस केस में आपका जो रिटर्न होता है वो लिमिटेड हो जाता है, रिटर्न कहीं ना कहीं आपका कम हो जाता है। आप जो वो अनलिमिटेड रिटर्न के साथ जो मार्केट में एक्सपेक्टेशन से आते हो वो कभी भी पॉसिबल आपका नहीं होता है। जैसे एनुअली आप देखोगे ten percent, twelve percent, fifteen percent, इससे ज़्यादा का रिटर्न आपको हेजिंग ज़्यादा करके चलोगे तो उससे पॉसिबल आपका ज़्यादा नहीं है। आप लोग अगर चाहोगे, बहुत सारे लोग जो कहते हैं वो कहते हैं अरे जितने भी एफ आई आई है, डी आई आई है, वो तो अपने आप को हमेशा क्या करता है, ये तो पता ही है F I I D I I क्या है, foreign institutional investor, domestic institutional investor, ये लोग जो होते हैं अपने आप को हमेशा हेज करके चलता है। तो बिल्कुल सही बोला है, ये लोग अपना पोजीशन हेज करके चलते हैं क्योंकि ज़्यादातर केस में ये पब्लिक के फंड ये लोग रेज करके जो है मार्केट में मैनेज करता है, और दूसरे के फंड जब मैनेज किया जाता है तो कम रिटर्न हो तो चलेगा, लेकिन कम से कम रिस्क जो है बहुत ज़्यादा नहीं ले सकते। तो इसीलिए आप देखोगे F I I D I वगैरह का कभी आप जाके गूगल पे सर्च कर लेना एनुअल रिपोर्ट, उससे आपको आइडिया लग जाएगा। दस से पंद्रह परसेंट से ज़्यादा किसी का रिटर्न आपको नहीं मिलेगा वन ईयर का। और हमारे तो चाहत ऐसा होता है कि हम तो एक दिन में दस से पंद्रह परसेंट रिटर्न कमाना चाहते हैं। तो अगर इतना चाहत रखते हो तो हेजिंग को आप भूलना ही पड़ेगा। हेजिंग लेके चलोगे तो ज़्यादा रिटर्न आपका नहीं मिल सकता है, ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा। वैसे मैंने एक दो जो वो रिपोर्ट तो मैंने रखा था, बट अब मुझे नहीं पता अभी मिलेगा भी मुझे या नहीं मिलेगा। मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा था, मिल सकता है तो देख लेता हूँ एक बार। हाँ शायद ये है, हाँ जी ये देखिए, ये मैंने कुछ जेपी मॉर्गन का कुछ एक बार मैंने ऐसे ही सोचा कि चलो देखते हैं इन लोगों का क्या पोजीशन होता है, तो मैंने जस्ट अ मिनट, ये देखो अगर आप यहाँ पे चेक करोगे, ये देखिए जेपी मॉर्गन का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आप यहाँ डेट चेक करते जाइए, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देख लीजिए आपको कितना मिलता है, ठीक है। तो उसी से आपको आइडिया लग जाएगा। ये एक का है जेपी मॉर्गन का है, आप मॉर्गन स्टैनली, क्रेडिट स्विस सबका आप डाउनलोड कर करके देख लीजिए, आपको आइडिया लग जाएगा कि उन लोगों का रिटर्न जो होता है वो ज़्यादा कभी भी नहीं होता है। चलिए वापस आते हैं, अब आते हैं कि हम लोग हेजिंग कैसे करें। मैंने पहले ही बोला है कि हम लोग मार्केट में दो तरह के आ, दो तरह के रिस्क को हम लोग हेज करते हैं। कौन कौन सी? एक सिस्टमेटिक रिस्क, एक अनसिस्टमेटिक रिस्क। अब सोचिएगा ध्यान से, दोनों रिस्क को हेज करने का तरीका अलग होता है। सिस्टमेटिक रिस्क को हेज करने का तरीका अलग है, अनसिस्टमेटिक रिस्क को हेज करने का तरीका अलग है। क्योंकि अनसिस्टमेटिक रिस्क, अनसिस्टमेटिक सिस्टम इंटायर, जैसे बोलता हूँ सिस्टमेटिक, अब क्योंकि बहुत सारे लोगों को क्या होगा कि एकदम से माइंड में सेट नहीं हो पाएगा सिस्टमेटिक अनसिस्टमेटिक, ठीक है। तो सिस्टम मतलब पूरे सिस्टम में डिफॉल्ट है, सिस्टम मतलब इकोनॉमी, इंडिया सिस्टम हो गई, एक गवर्नमेंट जो है, जो गवर्नमेंट डिसीजन लेते हैं वो हो गया सिस्टमेटिक। तो सिस्टम के इफेक्ट की वजह से जो मार्केट में इफेक्ट आता है वो इंटायर इंडस्ट्री में इफेक्ट आएगा, यानी कि इंटायर मार्केट में इफेक्ट आएगा, ठीक है। तो वो हो गया सिस्टम। तो आप सोचिए अगर सिस्टमेटिक रिस्क को अगर हम हेज करना चाहते हैं तो हम लोगों को सिस्टमेटिक रिस्क को अगर हेज करना चाहते हैं तो उस केस में क्या होगा, देखिए आपने दो अलग-अलग दो चार पोजीशन लेके बैठे, जैसे देखिए ध्यान से मैंने यहाँ पे बोलने की कोशिश किया है कि सिस्टमेटिक को अगर आपको आ, क्या कहते हैं हेज करना है तो इन्वर्स पोजीशन से काम चल जाएंगे। अनसिस्टमेटिक जो इंडिविजुअल किसी एक स्टॉक को अगर आपको आ, जो इफेक्ट आता है उसको अगर आपको हेज करना है तो वो डाइवर्सिफिकेशन से पॉसिबल है। ठीक है, डाइवर्सिफिकेशन का मतलब है कि जैसे सोचिए आपने इसको इस तरीके से एग्जांपल से समझिए आप इसको, जैसे मान लीजिए आपने एक ट्रेड लिया, आपने एबीसी स्टॉक में आपने पोजीशन लिया, या तो अपसाइड पोजीशन लिया या डाउनसाइड पोजीशन लिया, कोई भी पोजीशन लिया, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। या तो आप एबीसी शेयर में अपसाइड पोजीशन लेते हो या डाउनसाइड पोजीशन लेते हो, अनसिस्टमेटिक रिस्क आता है, याद रखेंगे। अगर अनसिस्टमेटिक रिस्क आता है तो उस केस में इस शेयर में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन आएगी, या तो शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगा या शेयर प्राइस आपका बहुत ज़्यादा नीचे आएगा। उस केस में क्या होगा, देखिए ये इंडिविजुअल स्टॉक है, ये इंडिविजुअल स्टॉक में अगर मान लीजिए आपने हंड्रेड परसेंट फंड लगा दिए तो रोड पे आ गए। जैसे कि एस बैंक की बात करते हैं, स्टार्टिंग में बहुत सारे एस, एस बैंक भी एक बहुत ही अच्छे स्टॉक की तरह माना जाता था, छः छः महीने तक शेयर प्राइस नीचे नहीं आते थे, इस तरीके के स्टॉक होते थे एस बैंक। लेकिन जैसे ही मैनेजमेंट में इशू आई और उसके बाद जब मार्केट शेयर प्राइस जब टूटना शुरू हुआ तो वर्थलेस ही हो गए। अगर किसी ने हंड्रेड परसेंट अगर स्टॉक में अगर उसमें पैसे लगाए होते तो आज मार्केट से एग्जिट होते, उसको बचाने के लिए, बचने के, मार्केट में सर्वाइव करने के लिए भी पैसे नहीं होता। इसका मतलब क्या हो गया, वो मार्केट से एग्जिट। अगर वही चीज़, अगर यही चीज़ इसने डाइवर्सिफाई किया होता, जैसे हम लोगों ने भी अपना पोर्टफोलियो बनाया था लॉन्ग टर्म, अगर आप वीडियो देखोगे तो एक पड़ा होगा, कुछ लोगों का मानना होता है सर अब लॉन्ग टर्म का वीडियो आप क्यों नहीं लेके आ रहे हो। अब इसलिए लेके आ रहे हैं कि मार्केट इतने लेवल पे है कि लॉन्ग टर्म का मतलब होता है चार साल पाँच साल के लिए हम फंड लेके चलते, होल्ड करके बैठते। अब चार साल पाँच साल तक क्या मार्केट ऐसे ही रहेगा? बिल्कुल ही नहीं रहेगा। जिस तरीके से आपने डेढ़ डेढ़ साल का जो मोमेंटम देखे हम लोगों ने, ऐसे ही कंटिन्यू तो होगा नहीं। जब कंटिन्यू ऐसे होना नहीं है तो इसका मतलब आप अपर लेवल पे लेके अगर दो साल के बाद भी अगर मार्केट नीचे आता है, एक साल बाद भी मार्केट नीचे आता है, तो उस केस में आपको नुकसान ही होगा। इसीलिए लॉन्ग टर्म वाले को ज़्यादा जल्दी नहीं करना चाहिए। हाँ, एक काम कर सकते हैं, धीरे धीरे आप छोटे छोटे अमाउंट में लेते रह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अभी के हायर लेवल पे भी हो गया, छोटे लेवल पे भी हो गया, जो भी है। चलो वापस आते हैं। तो हमने जो वहाँ बनाया था उसमें देखोगे हमने येस बैंक भी लिया था और भी बहुत सारे स्टॉक लिया हुआ था। इसको कहते हैं बहुत सारे स्टॉक को लेना डाइवर्सिफिकेशन हो गया। अब हमने दस परसेंट फंड लगाया था येस बैंक पे, बाकी नाइन्टी परसेंट किसी और स्टॉक में है। तो आप मुझे बताइए दस परसेंट फंड ही तो आपका क्या हुआ, जीरो हो गए, बाकी नाइन्टी परसेंट ने तो कमा के दिया होगा। बिल्कुल, जैसे मेरे भी देखोगे तो मेरे पोर्टफोलियो में आज येस बैंक में नाइन्टी परसेंट की लॉस चल रही है, बट कोई दिक्कत नहीं, ओवरऑल पोर्टफोलियो अभी भी सिक्सटी परसेंट पॉजिटिव है। तो हम सिंपली ये कह सकते हैं कि आपको अगर अनसिस्टमेटिक रिस्क को कभी भी अगर आपको हेज करना हो तो डाइवर्सिफिकेशन की ज़रूरत है। डाइवर्सिफिकेशन का मतलब बांटना। जैसे इसको एक छोटा सा एक ऐसे एग्जांपल से लेके चलिए, जैसे क्या होता है कि आप मान लीजिए बाई रोड, बाई रोड कहीं दूर जा रहे हो, आप कहीं दूर जा रहे हो, अपने घर से मुंबई जा रहे हो, बाई रोड जा रहे हो और कैश लेके जाना है किसी रीज़न से, मान लीजिए हॉस्पिटल में किसी का ट्रीटमेंट करानी है और उस केस में आपके पास कैश था घर पे, तो सोचा कि चलो कैश लेके जाते हैं। 5 लाख का कैश कैरी कर रहे हो, 2-3 मेंबर आप साथ में जा रहे हो। आप देखिएगा वो जो 5 लाख का कैश होगा एक ही बैग में, एक ही पॉकेट में नहीं रखते हो। क्या करते हो बताओ? अगर मान लीजिए 3 फैमिली मेम्बर अगर जा रहे हैं तो एक फैमिली मेम्बर में कुछ हमने 1 लाख 2 लाख रख दिया, एक दूसरे बैग में रख दिया, एक तीसरे कुछ पॉकेट में रख लिए। ये क्या किया आपने कि अगर मान लीजिए बैग चोरी भी हो जाता है, बैग एक्सचेंज हो जाता है, बैग खो जाता है, तो एक बैग में ही नुकसान होगी ना, बाकी का तो बच जाएगा। ये जो आपका रिस्क था ना लॉस का, इसको आपने बांटा, इसको कहते हैं डाइवर्सिफाई करना, ठीक है। इवन आप देखते हो किसी के पास 4-5 क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड होगा तो 2 घर पे छोड़ देते होंगे, 2 वॉलेट में रख देते हो, 2 एक पॉकेट में रख लेते हो, यानी कि क्या एक बैग में रख लेते हो। क्या करते हो आप, बांटते हो कि अगर गलती से वॉलेट अगर खो भी गया तो बैग तो है मेरे पास, बैग वाले तो कार्ड बच जाएंगे। अगर मान लीजिए बैग खो गया तो कोई नहीं, घर पे है वो तो रह गया, यानी कि 4-5 कार्ड है किसी के पास, सब का सारे के सारे कैरी करके नहीं चलते हो आप रास्ते में, यानी कि ये क्या कर रहे हो, रिस्क को डाइवर्सिफाई कर रहे हो। तो याद रखेंगे अनसिस्टमेटिक रिस्क को अगर किसी को हेज करना हो तो डाइवर्सिफिकेशन करना होगा। मतलब क्या हो गया, ध्यान से रखना, एक नहीं 3-4 पोजीशन लीजिए। लेकिन आपका जो सिस्टमेटिक रिस्क है वो आपका इससे दूर नहीं हुआ है। जैसे आप मान लीजिए कि आप ट्रेन से जा रहे थे, 5 लाख कैश आपने 4 बैग में डाला था, लेकिन ट्रेन लूटने लुटेरा आ गया, आपके 4 के 4 बैग लूट के चले जाएंगे, तो क्या आपका रिस्क रिड्यूस हुआ? आपने जो 5 लाख कैश लेके जा रहे थे सारे के सारे 5 लाख कैश लेके चला गया वो, तो क्या हुआ सोच के देखो। हमने बांटा तो था, हमने 1,25,000 एक में डाला, वन लाख ट्वेंटी फाइव एक में, वन लाख ट्वेंटी फाइव एक में, वन लाख ट्वेंटी फाइव एक में। हमने क्या करा था, 4 बैग में कैश तो बांट दिया था, लेकिन वो जब लुटेरे आके चारों के चारों बैग लेके चले गए, यानी कि सिस्टमेटिक फैक्टर किसको अफेक्ट डालता है, इंटायर मार्केट को अफेक्ट डालता है, यानी कि पूरे ट्रेन के लोगों को अफेक्ट डालेगा, सारे बैग लेके भाग जाएंगे, तो आपका रिस्क कम नहीं हुआ। इसका मतलब आपने जो वो बांटा था ना कैश अलग-अलग बैग में जो रखा था, उससे आपने कौन सी रिस्क को रिड्यूस किया, यानी कि आपने अनसिस्टमेटिक रिस्क को, आपने जो मिस्टेक, आप जो मिस्टेक करते, कौन सी मिस्टेक, बैग हैंडल करने में मिस्टेक, कभी गलती से बैग एक्सचेंज हो गया, आप सो गए, कोई एक बैग लेके चला गया, वो आपके पार्ट का फॉल्ट, फॉल्ट था।
इंडिविजुअल पार्ट के जो फॉल्ट होता है वही सिर्फ डाइवर्सिफिकेशन से रिड्यूस होता है, लेकिन सिस्टमेटिक फैक्टर जो होता है, जो इंटायर इंडस्ट्री को, इंटायर मार्केट को, इंटायर ट्रेंड को जो इफेक्ट डालेगा वो आपका डाइवर्सिफाई नहीं होगा। इसी तरीके से आप इसको स्टॉक के साथ भी लिंक कर सकते हैं। चार स्टॉक लीजिए, ठीक है, अनसिस्टमेटिक रिस्क इसको इफेक्ट डालेगा, बाकी तीन तो बचाएगा ना आपको, क्योंकि अनसिस्टमेटिक एक को इफेक्ट डालेगा, बाकी तीन को इफेक्ट नहीं डालेगा। लेकिन याद रखना अगर वो सिस्टमेटिक होगा तो चारों को इफेक्ट डालेगा। हमने क्या बोला, डाइवर्सिफिकेशन से आपका सिस्टमेटिक रिस्क आपका हेज नहीं हो सकता, डाइवर्सिफिकेशन से सिस्टमेटिक रिस्क हेज नहीं हो सकता। यानी कि क्या हुआ, देखो आपने चार स्टॉक में पोजीशन लिया, आपने चार स्टॉक में पोजीशन लिया, गवर्नमेंट ने एक अनाउंसमेंट किया, कहते चलो जी इनकम टैक्स रेट तो अब ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा मुझे, क्योंकि मेरे को तो रेवेन्यू चाहिए होगा, क्योंकि देश का तरक्की करवाना है। अब क्या करा उसने, थर्टी फाइव परसेंट का इनकम टैक्स का रेट कर देता है, या कहते नहीं जीएसटी का कलेक्शन कम हो गया अब तो मुझे बढ़ाना पड़ेगा, जीएसटी का रेट बढ़ा देता है। उस केस में आपका इंटायर मार्केट डाउन जाएगा, और मार्केट अगर डाउन जाएगा तो एक स्टॉक डाउन नहीं जाएगा, सारे स्टॉक डाउन जाएंगे। आपने जितने पोजीशन ले रखा है सब स्टॉक नीचे जाएगा। उस केस में क्या होगा बताओ, आपको इसमें भी नुकसान होंगे, इसमें भी होंगे, इसमें भी होंगे, इसमें भी होंगे। समझ में आ गई बात? तो इसीलिए सिस्टमेटिक रिस्क अगर होगा तो उस केस में आपको पोजीशन इन्वर्स रखने पड़ेंगे। यही मैंने बोला है, देखो सिस्टमेटिक रिस्क को हेज करना है, आपको इन्वर्स पोजीशन लेने पड़ेंगे। मतलब क्या हुआ, अगर दो स्टॉक का प्लस पोजीशन लेते हो, दो स्टॉक का माइनस लेना है, मतलब दो का अगर अपसाइड पोजीशन लेते हो, दो का आपका डाउन साइड पोजीशन लेना है। क्या होगा, अगर सिस्टमेटिक फैक्टर आएगा मार्केट में, अगर कोई बैड न्यूज आता है, सारे स्टॉक नीचे गया तो कोई बात नहीं, डाउन नीचे वाले हमें बचाया, प्रॉफिट दिया, ऊपर वाले में नुकसान हुआ। यानी कि इन्वर्स पोजीशन ही बचाएगा आपको किस केस में, सिस्टमेटिक के केस में, और अनसिस्टमेटिक है तो डाइवर्सिफिकेशन बचाएगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको दो चीज़ समझ आ गए। तभी मैं अगर डिफरेंट एग्जांपल लूँगा अलग अलग ट्रेड का तो आपके माइंड में जाके घुसेगा। समझ में आ गई बात? यानी कि सबसे पहले समझ जाओ, गवर्नमेंट के डिसीजन वाले अगर कोई न्यूज़ है उसको अगर बचाना है तो एक ही तरीका है आपके पास, आपको इन्वर्स पोजीशन लेना होगा। इन्वर्स पोजीशन का मतलब है एक ट्रेड अगर अपसाइड है तो एक ट्रेड आपका होना चाहिए डाउन साइड, ठीक है। डाउन साइड और अपसाइड दोनों ट्रेड होगा तभी आप अपने आप को बचा पाओगे। हेज करने का मतलब क्या हुआ कि एक लॉस हुआ, उस लॉस को बचाने के लिए आपका एक प्रॉफिट भी होना चाहिए। तो आप मुझे बताइए, मार्केट डाउन जा रहा है और डाउन मार्केट में आपको प्रॉफिट भी करना है, लॉस भी करना है। डाउन मार्केट में प्रॉफिट भी करना है, लॉस भी करना है। कुछ लोग बोलेंगे सर लॉस ही क्यों करेंगे, हम तो सिर्फ प्रॉफिट करना चाहेंगे, दोनों क्यों करें हम? तो फिर हेजिंग कैसे हुआ? अगर मार्केट रिवर्स हो गया तो, क्योंकि आपने सोचा कि मार्केट डाउन जाएगा और नहीं गया तो क्या करोगे? हेजिंग का मतलब ही तो यही हुआ ना कि हमने जो सोचा हमारे व्यूज के अगेंस्ट मार्केट मूव कर गया। जैसे ही एडवर्सली मार्केट मूव करेगा तो उस केस में तो आपको नुकसान होगा ही, उसी नुकसान को बचाना ही तो हेजिंग होता है। सिंपल सी बात है। तो हम कह सकते हैं हम अभी यहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट कमाने की बात नहीं कर रहे, हम ये कह रहे हैं कि मार्केट में स्लोली स्लोली कैसे आगे बढ़े, छोटे छोटे रिटर्न को हम लोग कैसे एक्युमुलेट करें ताकि मार्केट में बने भी रहे और फिक्स डिपॉजिट से ज़्यादा रिटर्न भी आ जाए।
सिंपल सी बात है, इस चीज़ों को हम देख रहे हैं। ज़्यादा कमाने वाले को लिए, जो ज़्यादा कमाने की चाह रखते हैं उसको हेजिंग सीखने की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपल सी बात है, ठीक है। आइए वापस, अभी हम लोग हेजिंग करते कैसे, हेजिंग होता क्या है, हेजिंग का एग्जाम्पल दो चार है, उस चीज़ों पे हम लोग डिस्कशन अभी कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ अभी जो बोला है चाइनीज जो समझ आ गया होगा। सिस्टमेटिक रिस्क को क्या कहते हैं, मिनिमाइज करना है, इनवर्स पोजीशन लेना पड़ेगा, मतलब कुछ ट्रेड अपसाइड होगी तो कुछ ट्रेड आपको डाउन साइड लेनी पड़ेगी। अनसिस्टमेटिक रिस्क को अगर आपको हेज करना है तो आपको डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा। अब चलते हैं आगे कि मार्केट में तो हमें दोनों रिस्क को हेज करना पड़ेगा। हमें थोड़ा ना पता है कि गवर्नमेंट कौन सी न्यूज़ लेके आएगा, हमें ये थोड़ा ना पता है कि किसी कंपनी का किसी एक स्टॉक का कौन सी न्यूज़ एकदम से मार्केट में आ जाएगा। हमें तो कुछ भी, हमें तो मार्केट में दोनों चीज़ अनसर्टन है, यानी कि अनसिस्टमेटिक भी रिस्क भी है और सिस्टमेटिक भी है। हमें तो मार्केट में दोनों रिस्क को हेज करना है। इसका मतलब आपको जो ट्रेड लेना है वो दोनों सिचुएशन पे लेना है, मतलब आपको डाइवर्सिफिकेशन भी रखना है और आपको इन्वर्स भी रखना है। मतलब कंक्लूजन एक रह गया कि अगर बच के अगर मार्केट में रहना चाहते हो, अगर बच के मार्केट में रहना चाहते हो तो आपको एक स्टॉक में पोजीशन नहीं लेना है। समझ में आ गया? सिंपली वन ट्रेड नहीं ले सकते आप, यानी कि एक चीज हो गए कंक्लूजन। एक से ज़्यादा ट्रेड लेने पड़ेंगे तो कितना लेना पड़ेगा, या तो आपको दो ट्रेड लेने पड़ेंगे, सिंपल सी बात है, और दो ट्रेड तो डाइवर्सिफिकेशन बहुत कम हुआ, 50% का ही डाइवर्सिफिकेशन हुआ, तो आपके लिए ज़्यादा बेटर क्या रहेगा, फोर ट्रेड लेना, यानी कि दो से ज़्यादा। कुछ लोग बोलेंगे चार क्यों, तीन क्यों नहीं ले सकते, क्योंकि आपको इन्वर्स भी तो करने हैं, इन्वर्स भी तो करने हैं आपको। यानी कि अगर आप चार ट्रेड लेके चलते हो तो उस केस में आपके लिए हेज पोजीशन सही से हो जाएगा, यानी कि 25% एक स्टॉक में। ध्यान से देखिए, आपने अगर चार ट्रेड लिया तो आपके पास अगर 100 रुपीज़ है तो आपने क्या किया, ध्यान से देखो, 25% एक में, 25% एक में, 25% एक में, 25% एक में। कोई ज़रूरी नहीं एग्जैक्टली 25% होगी आपका, अब 20% भी हो सकता है, क्योंकि जब आप ट्रेड लेने जाओगे तो कोई ज़रूरी नहीं सबका वैल्यू सेम होगा, किसी का ज़्यादा किसी का कम होगा, लेकिन कोशिश करना चाहिए कि आपका जो कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट है वो मैच करा के चले सबका, ठीक है। अगर आपको बहुत कम डाइवर्सिफिकेशन की ज़रूरत है तो आप दो से भी काम चला सकते हो, लेकिन एक ट्रेड लेके तो कभी भी आपको नहीं चलना चाहिए। चार से ज़्यादा ट्रेड लोगे तो दिक्कत क्या हो जाएगी, ट्रेड मैनेज नहीं होगी फिर आपसे। अगर मान लीजिए किसी टाइम मार्केट में भूचाल आता है, भूचाल मतलब बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो गए और दस ट्रेड लेके बैठे हो, तो उस केस में आपसे वो संभलेगा नहीं कि किसको हम लोग देखें, जब तक एक देखोगे दूसरा आपका निकल जाएगा। तो मेरे हिसाब से मैं मैक्सिमम चार ट्रेड को मैनेज कर सकता हूँ, मेरे सिर्फ चार ट्रेड से ज़्यादा मैनेज नहीं होता है। मैं एक ट्रेड बहुत कम लेता हूँ, ठीक है। एक ट्रेड में सिर्फ हो सकता है निफ्टी में होगा तभी मैं एक ट्रेड लेता हूँ। इंडिविजुअल स्टॉक में एक ट्रेड लेना कुछ ज़्यादा ही रिस्की हो जाता है, हो सकता है कि अगले दिन हम रोड पे रहें, ठीक है। तो एक ट्रेड जब भी लेते हैं तो हमारे पास मान लीजिए, जैसे मान लीजिए अगर मान लीजिए हमारे पास दस लाख है, ध्यान से सोचो, अगर हम 10 लाख मार्केट ट्रेडिंग अकाउंट में रख के ट्रेड करते हैं और मुझे लगता है कि चलो मैं आज एक ही स्टॉक में ट्रेड लेता हूँ, तो मैं 10 लाख का 10 लाख पूरे के पूरे एक स्टॉक में कभी भी कोई ट्रेड नहीं लूँगा मैं, ठीक है। मैं ट्रेड क्या लूँगा, उसमें क्या करेंगे, चलो एक दो लाख का ट्रेड ले लिया, सिंगल ट्रेड लिया तो कोई बात नहीं, 2 लाख का रिस्क है। अगर कल के डेट पे जो भी कुछ होता है, जितना मार्जिन जाता है उससे ज़्यादा का लॉस एक दिन में नहीं होता है, ये नॉर्मली आप मान के चलना। जितना आपने मार्जिन दिया है उससे ज़्यादा का लॉस एक दिन में नहीं होगा, क्योंकि एक्सचेंज जो है उतना उतना मार्जिन आपको ले लेता है। कुछ लोग बोलेंगे सर तो कुछ भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है, अभी हम रोड से बाहर निकल रहे हैं, हम रोड पर जा रहे हैं, हम ऊपर से पहुँच जाएंगे तो, तो वो भी हो सकता है, तो लाइफ ही नहीं रहेगा तो किस बात का हेजिंग कर रहे हो बताओ। ज़िंदगी है तभी तो हेजिंग कर रहे हैं। तो देखो हमारे अपने लाइफ की भी कोई सिक्योरिटी नहीं है, अभी जाएंगे कभी कुछ हो सकता है, अभी अर्थक्वेक आ जाएगा, हम यहीं पे वीडियो रिकॉर्ड करें यहीं पे हम दब जाएंगे, कौन जानता है, सिंपल सी बात है। तो उतना बड़ा रिस्क उतना नहीं सोचा जाता है ज़िंदगी में, और ऐसे कभी भी हो सकता है। देखो ऐसे कब होता है, 1 साल, 2 साल, 4 साल, 5 साल में कभी हो सकता है। तो उसी केस में तो हम कह सकते हैं अगर ऐसा सिचुएशन होगा तब भी मार्जिन जो जितना लिया गया उससे नॉर्मली ज़्यादा जाता नहीं है, क्योंकि जितना मार्जिन है उतने पर आपका सर्किट भी लगता है। अगर ऐसा लगता है कि भूचाल वाले कोई न्यूज़ आ गया तो सर्किट के टाइम पे आप फटाफट निकलिए, ठीक है। तो वो चीज़ होता है, तो इसीलिए हम लोग उतना आगे नहीं बढ़ के सोचते हैं। हाँ, आप क्या कीजिए, अगर एक ट्रेड ले ले तो 20-25% का फंड इन्वेस्ट करिए, उससे ज़्यादा का नहीं। अगर उससे ज़्यादा ले रहे हो तो उस केसेस पे आप ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। यानी कि मेरा फंड जो होता है नॉर्मली 4 ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से ही मेरा सेग्रीगेट होता है, उससे ज़्यादा नहीं। तो क्या हो गया, ध्यान से सोचो क्या कंक्लूजन आए। आपको जो ट्रेड लेना है 4 ट्रेड लीजिए, एक ट्रेड में 25% से ज़्यादा का फंड आप इन्वेस्ट मत करिए कभी भी। 10 लाख का फंड आप मैनेज कर रहे हो तो एक ट्रेड जो होगा आपका 2 से 2.5 से ऊपर नहीं जाना चाहिए, चाहे आप कितना भी ट्रेड लो, 1 लो, 2 लो, 3 लो, 4 लो, उससे ज़्यादा की तो खैर मैनेजमेंट ही नहीं होगी, ठीक है। अब 4 ट्रेड में क्या करोगे, 2 ट्रेड जो होगा, जितना पोजीशन आपका अपसाइड का है उतना 2 ट्रेड जो है आपका डाउन साइड का भी होना चाहिए। अब कुछ लोग बोलेंगे सर बुलिश मार्केट है तो हम बुलिश मार्केट में डाउन साइड कैसे लेंगे? आप बुलिश मार्केट है तो क्या कोई भी स्टॉक नीचे नहीं जाता, सिंपल सी बात है। और जब मार्केट बेरिश होगा तो क्या कोई स्टॉक ऊपर नहीं जाएगा? याद रखेंगे मार्केट में हमेशा दोनों तरह के स्टॉक मिलेंगे, अपसाइड और डाउन साइड। आपको ढूंढना पड़ेगा, और ढूंढेंगे कैसे, बार बार चार्ट देखेंगे तो होगा, वो आप वॉच लिस्ट में रखेंगे और अपने आप मिलेगा। अब ऐसा तो है नहीं कि सुबह और शाम हम अगर सिर्फ बैंक निफ्टी और निफ्टी ही देखते रहें और हम उसी से हम लोग सोचेंगे कि हम मार्केट सीख ले, तो आप मार्केट सीख नहीं सकते। एक चीज़ याद रखेंगे, मार्केट सीखना है तो निफ्टी और बैंक निफ्टी तो खैर देखना ही पड़ेगा, क्योंकि वो तो क्या है, पेरेंट्स है, उसके हिसाब से बाकी सब बच्चे चलेंगे। तो आप सिंपली सोचिए, बैंक निफ्टी तो खैर हम पेरेंट्स नहीं बोलते, वो तो प्योर स्पेकुलेशन है। ये ऐसा इंस्ट्रूमेंट बना रखा है कि 12 स्टॉक पे बना दिया और ठीक है। बैंक निफ्टी तो ना तो मेरे आप देखोगे, ना तो मैंने मैं ट्रेड लेता हूँ निफ्टी बैंक में, और ना तो मेरा कभी आप उस पर एनालिसिस देखोगे। हाँ, पेरेंट जो है मार्केट किसके मूवमेंट के बेसिस पे चलता है, अगर मार्केट एनालिसिस करना है तो निफ्टी का मूवमेंट जरूर आपको देखने पड़ेंगे। तो चलो वापस आते हैं।
हाँ, कंक्लूड करते चलते कि चार ट्रेड के हिसाब से मैनेज कीजिए, दो ट्रेड ऊपर दो ट्रेड नीचे। अब रहा सवाल कि कौन सी ट्रेड ऊपर कौन सी ट्रेड नीचे। मार्केट में बहुत सारे स्टॉक्स है, आपको ढूंढने पड़ेंगे कि कौन किसका मोमेंटम पॉजिटिव है, यानी कि कौन जो है वो ग्रीन ग्रीन कैंडल ज़्यादा बन रहा है, किसका रेड रेड कैंडल ज़्यादा बन रहा है। जो रेड कैंडल वाले स्टॉक होती है उसमें मोमेंटम जो होते हैं बियरिश हो चुका होता है, तो बियरिश वाले पे आप सेल किया कीजिए, बुलिश वाले स्टॉक जो होंगे उसको आप बाई किया कीजिए, ठीक है जी। और खास याद रखेंगे, मैंने अभी जो बात किया है ये ओवरऑल बात किया है, स्पेसिफिकली मैं आगे बात करता हूँ क्योंकि मार्केट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ट्रेड होते हैं। कुछ लोग इक्विटी में ट्रेड करते हैं, कुछ लोग फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, कुछ लोग ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, ऑप्शन में भी कुछ लोग आउट ऑफ द मनी में ट्रेड करते हैं, कुछ है जो इन दी मनी में ट्रेड करते हैं। तो ठीक है, तो मैं वो स्पेसिफिकली अब मैं आगे बात करता हूँ। मैंने तो अभी एक कंक्लूड किया है कि देखो मार्केट में तो मुझे दोनों रिस्क को हेज करना पड़ेगा, सिस्टमेटिक को भी अनसिस्टमेटिक को भी। अगर सिस्टमेटिक को हेज करना पड़ेगा तो मुझे इन्वर्स पोजिशन रखना ही पड़ेगा, क्योंकि इन्वर्स पोजिशन रखेंगे तभी सिस्टमेटिक रिस्क हेज होगा, अनसिस्टमेटिक जो है डाइवर्सिफिकेशन से ही हेज होगा। उम्मीद करता हूँ अगर इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ भी सकते हो, कमेंट कीजिए अगर कुछ लगा कि मैंने जल्दी जल्दी बोल दिया, क्योंकि लगा कि थोड़ा ज़्यादा, बहुत बार होता है मेरा आदत तो एक ही चीज़ों को दस बार रिपीट करना, ठीक है, तो उससे क्या होता है माइंड में जाके सेट होती है, लेकिन टाइम ज़्यादा हो जाता है और आप लोगों के पास टाइम थोड़ा कम होता है, तो कोशिश करते हैं एक बार ही बोल के आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं कि कितने टाइम में निपटता है। अब आइए आगे। अब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मार्केट में ट्रेड होता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मार्केट में ट्रेड होते हैं। एक इक्विटी में हो गए, कुछ लोग इक्विटी में ट्रेड करते हैं, कुछ लोग फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, कुछ लोग फ्यूचर में ट्रेड करेंगे, कुछ लोग ऑप्शन में ट्रेड करेंगे। अब कुछ लोग करेंसी में भी करते हैं, कमोडिटी में करते हैं। तो करेंसी कमोडिटी का कॉन्सेप्ट कोई अलग नहीं हो जाएगा, कॉन्सेप्ट वही रहेगा, कॉन्सेप्ट कुछ अलग नहीं है। आप उसी कॉन्सेप्ट को क्या करिए, वहाँ पर जाके अप्लाई कीजिए, ठीक है। वापस आते हैं। अब इक्विटी में ट्रेड करने वाले के पास ना बहुत ज़्यादा चॉइस होते हैं, वो 500 चॉइस ले सकते हैं, 600 700, उससे ज़्यादा का चॉइस तो नहीं मिलेगा आपको। यानी कि हमने ये बोला है कि जो इंसान इक्विटी में ट्रेड करता है उसके पास वेराइटीज़ जो है ना अवेलेबल है, 500 के आसपास का वेराइटीज़ अवेलेबल है। उस वेराइटी में से मैंने क्या बोला, आपको ढूंढना पड़ेगा कि कौन सी मुझे प्लस करना है, कौन सी मुझे माइनस करना है। कुछ लोग बोलेंगे सर आपने तो बोला है चार ही ट्रेड हम मैनेज करेंगे, हाँ तो उसी 500 में से आपको चार ढूंढना है। बोलो सर ये तो बड़ी मुश्किल काम है। तो बिना मुश्किल का क्या होता है बताओ, बिना मेहनत किए कहाँ पैसे बनते हैं मार्केट में? अगर आज के रेट पे दो परसेंट अगर ट्रेडर सक्सेसफुल है तो उसी मेहनत की वजह से ना। अब ऐसा थोड़ा ना कि आप बोलो कि नहीं हम तो मेहनत करेंगे नहीं और हम रातों रात मार्केट में एकदम पैसे बना लेंगे, ठीक है। जितना आसानी से आपको एक डेढ़ साल में जो पैसे बने हैं ना वो बनते नहीं है और ना तो आने वाले टाइम पे बनने वाला है, ठीक है। बस देखते जाइए आगे होता क्या है। चलिए वापस आते हैं हम लोग। तो आपको मेहनत तो करने पड़ेंगे, ढूंढने पड़ेंगे पॉजिटिव मोमेंटम, निगेटिव मोमेंटम। अब ये कैसे ढूंढते हैं, ये सब क्या है, इसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस में हमने ऑलरेडी बहस करा हुआ है, उस पर हम अभी बहस नहीं करेंगे क्योंकि हमारा मेन मुद्दा जो है अभी हेजिंग का है। तो आप चार स्टॉक ढूंढ लेंगे, ठीक है, दो प्लस रहेगा, दो माइनस रहेगा। आपके पास 500 चॉइस मैंने क्यों बोला, क्योंकि ध्यान से देखिए, कुछ लोग बोलेंगे सर एनएससी में तो क्या कहते हैं 1500 स्टॉक ट्रेड होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में तो अप्रॉक्सीमेटली 5000 स्टॉक ट्रेड होता है। पाँच हज़ार जो स्टॉक ट्रेड होते हैं ना, लिस्टेड है वो पाँच हज़ार, उसमें से एक दो हज़ार तो ट्रेड होते हुए नहीं दिखेगा, और बाकी जो ट्रेड होते हुए दिखेगा वो लिक्विडिटी की प्रॉब्लम होगी, उसमें उसमें स्प्रेड की प्रॉब्लम होगा। बायर बैठा होगा सौ रुपये पे, सेलर बैठा होगा हंड्रेड फाइव पे। बायर बैठा होगा हंड्रेड रुपीज़ पे बाई करने के लिए, सेलर बैठा होगा हंड्रेड फाइव पे सेल करने के लिए, दोनों मज़े ले रहा होगा। तो ऐसे मज़े लेने वाले स्टॉक में आप ट्रेड नहीं कर पाओगे, याद रखेंगे। इसको हम लोग कहते हैं क्या कहते हैं, लिक्विडिटी की प्रॉब्लम है, लिक्विडिटी इसमें नहीं है। तो जिस स्टॉक में लिक्विडिटी की प्रॉब्लम हो ऐसे स्टॉक में, यानी कि बायर सेलर की जहां कमी हो, वैसे स्टॉक में कभी भी ट्रेड नहीं करना चाहिए, क्योंकि एंट्री तो ले लोगे, एग्जिट के टाइम पे जाके आप फंस जाओगे। इसीलिए कभी भी आपको किसी स्टॉक में ट्रेड लेना है तो पहले ये देखिए कि उस स्टॉक का वॉल्यूम कितना है। और ये 500 स्टॉक का हम लोग वॉच लिस्ट कैसे बनाएंगे वो हमने ऑलरेडी किसी वीडियो में आपको बता रखा है। आ, मुझे लगता है कि मैंने इंट्राडे ट्रेड वाले एक वीडियो बना रखा है जो कि आपको मेरे वॉच लिस्ट में आपको मिल जाना चाहिए। अब मैं यहाँ पे ओपन करूँगा तो मुझे टाइम लग जाए, चलो मैं बताता हूँ। ये जो आपका वीडियो इंट्राडे वाले, इसमें हमने बता रखा है कि आपको कैसे एनालाइज करना चाहिए। ध्यान से देखो, ये जो क्या कहते हैं, हाँ जी, ये वाले इंट्राडे ट्रेड वाले, इस वाले वीडियो में हमने बताया है कि 500 स्टॉक कौन सी वाले स्टॉक हमें यूज़ करना चाहिए और उसका हम लोगों ने कैसे वॉच लिस्ट बनाना है, वो सब जाके आप देख लीजिएगा, ठीक है। निफ्टी 500 ले लीजिए, ज़्यादा बेटर है। निफ्टी 500 में जो स्टॉक होगा सारे लिक्विड होंगे, उसी 500 के अंदर ट्रेड कीजिए, उससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। और आप उसमें क्या कर सकते हो, सॉर्टिंग कर सकते हो। इस 500 स्टॉक में सबसे ज़्यादा मोमेंटम वाला स्टॉक जो है तो सेकंड में आप ढूंढ सकते हो। कैसे सॉर्टिंग कर दीजिए परसेंटेज बेसिस पे। उस 500 में से सबसे हायर जो टॉप गेनर, जो टॉप लूजर होगा वो इमीडिएटली आपको फिल्टर हो जाएगी उसमें से। इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे आपको मैंने ये वॉच लिस्ट बनाने को बता रखा था, तो वहाँ पे आप अगर ये वॉच लिस्ट बनाते हो तो इमीडिएटली काम हो जाएगी। अब रहा सवाल कि वो उसके पास 500 चॉइस तो पाँच सौ से ज़्यादा भी हो सकता है। मैंने बोला 500 के आसपास जो होगा वो लिक्विड स्टॉक होगा जिसमें आपको बायर सेलर की कमी नहीं मिलेंगे, एंट्री और एग्जिट में आपको प्रॉब्लम नज़र नहीं आएगा। वो इंट्राडे भी कर सकता है, वो डिलीवरी भी ले सकता है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक में कैसे हेज करेंगे, एक एक दो दो एग्जाम्पल देंगे और वीडियो को हम लोग वाइंड अप करेंगे। वापस आते हैं, कुछ लोग का, का ट्रेड करने का तरीका, जो आदत होती है वो फ्यूचर में होता है। जैसे मेरा आदत है फ्यूचर का, आप देखोगे जब भी देखोगे मेरा ट्रेड, कभी भी आप टेलीग्राम पे पीछे कभी जून में मैंने जून में थोड़ा सा एक्टिवली ट्रेड किया था, एक महीने मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था, मैंने जितना भी ट्रेड किया था। याद रखना मैं एक्टिव ट्रेडर नहीं हूँ, सीख के बैठा हूँ, ठीक है। पहले बहुत ट्रेड किया, हर दिन ट्रेड करते थे, अब लगता है कि नहीं मैं सीख लिया थोड़ा थोड़ा सा, बस मार्केट में बने रहना है, देखते रहना है। इसीलिए छोटे से क्वांटिटी में मैं ट्रेड करता हूँ, एक लॉट, डेढ़ दो लॉट, इससे ज़्यादा का ट्रेड अभी नहीं लेता।
जब, क्योंकि मेरा अभी मार्केट जो है सेकेंडरी है, प्राइमरी मेरा अभी भी सीए फाइनल के स्टूडेंट है, चार्टर्ड अकाउंटेंट को जो मैं पढ़ाता हूँ वहाँ पे मेरा ज़्यादा फोकस है, क्योंकि अगर मैं मार्केट में ज़्यादा टाइम देने लग जाऊँगा तो कहीं ना कहीं बाकी जगहों पे मेरा टाइम इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी। और थोड़ा कुछ दिनों से फैमिली प्रॉब्लम होने की वजह से थोड़ा टाइम भी कम दे पाते हैं, फैमिली की जो उसमें उलझनों में ज़्यादा लगे रहते हैं, क्योंकि तबीयत ख़राब वगैरह कुछ ज़्यादा हो रखी है उसकी वजह से, मेरा नहीं फैमिली मेम्बर की। वापस आते हैं तो इसीलिए थोड़ा ट्रेड कम लेते हैं। तो आप देखोगे जून में जब मैंने ट्रेड लिया था तो उसमें आप देखोगे मेरा मैक्सिमम ट्रेड क्या 90% ट्रेड मेरा फ्यूचर होता है, ठीक है। अब उन सब चीज़ों पे भी एक बार बहस कर लेंगे कि जितने भी ट्रेड है हमारे पास बहुत सारे चॉइस है, इक्विटी का, फ्यूचर का, ऑप्शन का, in the money, out of the money, कौन सी ट्रेड में कौन सी ट्रेड का क्या खासियत है, कौन अच्छा है कौन बुरा है, इन सब बातों पे भी मैं अगला अगला वीडियो लेके आऊँगा। तो चलिए वापस आते हैं। लेकिन जो इंसान फ्यूचर में ट्रेड करते हैं ना उसके पास 165 चॉइस है, याद रखेंगे आप 165 चॉइस है। बोलोगे ऐसा क्यों? क्योंकि फ्यूचर एंड ऑप्शन जो आज के ट्रेड पे ट्रेड होता है वो 165 स्टॉक में, 160 स्टॉक है, तीन, तीन आपका इंडेक्स हो गई, इंडेक्स यानी कि निफ्टी, बैंक निफ्टी और फाइनेंशियल, निफ्टी फाइनेंशियल, तो यानी कि तीन आपका इंडेक्स में ट्रेड होता है और बाकी जो है आपका 162 जो है वो आपका, ये अभी के करंट सिचुएशन ये बदलते रहते हैं। अभी पीछे 160 था, उससे पहले 150 हुआ करता था, तो ऐड होते रहते हैं, एग्जिट होते रहते हैं। यानी कि ये जो स्टॉक का लिस्ट है एनएससी मंथ वाइज कुछ स्टॉक को ऐड करते हैं, कुछ स्टॉक को माइनस करते हैं। तो मेरे पास अगर फ्यूचर में ट्रेड करूंगा तो 165 चॉइस है, यानी कि मेरे वॉच लिस्ट में 165 स्टॉक होगी, उसी में से मुझे चार ढूंढना पड़ेगा। समझ में आई बात? और जो इंसान ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, ऑप्शन वाले के पास अप्रॉक्सीमेटली 50 चॉइस है, याद रखेंगे। यानी कि ऑप्शन वाले के पास सबसे कम चॉइस मिलते हैं 50 का। कुछ लोग बोलेंगे सर क्यों, वो 165 जो स्टॉक है कुछ क्या उसमें ऑप्शन ट्रेड नहीं होता है? हाँ जी, ऑप्शन ट्रेड उसमें होते हैं। चॉइस तो आपके पास पूरे के पूरे 165 का है ऑप्शन के अंदर भी, लेकिन दिक्कत यह क्या है, उसमें भी बायर एंड सेलर की कमी मिलेंगे आपको, और जहाँ पे बायर सेलर होगा नहीं वहाँ पे ट्रेड क्या करोगे। तो जब मुझे पता है कि जहाँ पे भीड़ है ही नहीं, बायर सेलर है ही नहीं, मैं एंट्री तो ले लूँगा, एग्जिट के टाइम पे हालत ख़राब हो जाएगा, मेरे को कोई मिलेगा ही नहीं एग्जिट करने, क्योंकि आपको पता है डेरिवेटिव के ट्रेड में सेकंड में डिसीजन लेना होता है, और सेकंड में जब मैं बेचना चाहता हूँ उसी टाइम बिक जाना चाहिए, जिस टाइम मैं खरीदना चाहता हूँ उसी टाइम मुझे जो सेलर है वो सेल करने वाले मिल जाना चाहिए, तभी तो आप ट्रेड कर सकते हो। तो आप देखोगे 165 स्टॉक में जो ट्रेड होता है उसमें आपको लिक्विडिटी की प्रॉब्लम नज़र आएगा, बायर सेलर की कमी नज़र आएगा और आप ट्रेड नहीं कर पाओगे। इसीलिए ऑप्शन ट्रेड करने वाले के पास बहुत कम चॉइस है। अप्रॉक्सीमेटली 50 ऐसे स्टॉक मिलेंगे जिसमें एक्टिव ट्रेड मिलेंगे आपको कॉल पुट के अंदर। तो कॉल पुट ट्रेड करने वाले के पास सबसे कम चॉइस है, ये चीज़ आप सबसे पहले ध्यान रखना। अब आइए वापस कि डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड में हम लोगों को कैसे हेज करना है। हेज तो वैसे ही करना है जैसे हमने बोला है, बस एक रूल बना लीजिए, चार पोजीशन लेंगे, दो अपसाइड दो डाउन साइड, ठीक है। अब एक एक करके थोड़ा सा डिस्कशन करके वाइंड अप करते, ध्यान से देखिए। इंट्राडे, चाहे वो कोई भी इंट्राडे हो, कोई भी इंट्राडे हो, चाहे वो इक्विटी का इंट्राडे हो, चाहे वो फ्यूचर में इंट्राडे करता हो, चाहे ऑप्शन राइटिंग करके इंट्राडे करता हो, क्योंकि ऑप्शन में दो चीज़ हो जाता है, राइटिंग डिफरेंट चीज़ हो जाता है और जो आपका क्या कहते हैं राइटिंग डिफरेंट है और बाइंग जो है वो डिफरेंट है। समझ में आ गई? क्योंकि राइटिंग और बाइंग का जो ट्रेड होता है बिल्कुल ही दूसरे दुनिया के होते हैं, ठीक है। राइटिंग में आपको मार्जिन चाहिए होता है, बाइंग में क्या करना है, सिंपल से छोटे से अमाउंट से भी काम कर सकते हो। दोनों का जो एक ट्रेड सेटअप होता है वो डिफरेंट होता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि इंट्राडे हमारा हर जगह होगा। बाई ऑप्शन बाइंग करने वाले भी इंट्राडे करता है, राइटिंग करने वाले भी इंट्राडे करता है, फ्यूचर वाले भी इंट्राडे करता है, इक्विटी वाले भी इंट्राडे करता है। देखो इंट्राडे वाले को ना ज़्यादा कुछ सोचना ही नहीं चाहिए हेजिंग के लिए, सिंपल सी बात। हो सकता है कुछ लोगों को पसंद ना आए, ठीक है, कुछ लोगों को पसंद ना आए। देखो जिसको पसंद आए बात रख लेना, नहीं पसंद आए तो इग्नोर करके वीडियो बंद करिए, दूसरे चैनल पे जाइए। बहुत सारे लोग जो है आपको बहुत सारे ज्ञान दे रहे होंगे और ज्ञान देखिए किस तरीके का मिलता है, कितने उस, कितने उसमें सच्चाई होती है और कितने आपको धोखाधड़ी होती है, वो सब आपको इतना दिनों में तो आपको समझ आ ही गया होगा। वापस आते हैं, इंट्राडे के लिए हेजिंग करने की ज़रूरत नहीं है जो मुझे लगता है, क्योंकि मैंने क्या बोला, अनहोनी से बचना है। तो अनहोनी अगर मान लीजिए ट्रेडिंग टाइम में होता है, मार्केट चल रही है, मार्केट आवर में कोई अनहोनी वाले न्यूज आता है, तो वो तो आपको स्टॉप लॉस बचा देगा ना। अब कुछ लोग बोलेंगे कि नहीं सर हम तो स्टॉप लॉस यूज नहीं करते। अब स्टॉप लॉस के बिना अगर यूज करते हो तो, तो वैसे भी तो आपने सोचा ही रखा है पहले से कि हमें तो मार्केट से एग्जिट करना ही है, सिंपल सी बात है। चलो ऑप्शन वाले को स्टॉप लॉस की ज़रूरत नहीं होता है, ऑप्शन वाले को तो मैं कभी सजेस्ट नहीं करता, ठीक है, कि इसको स्टॉप लॉस की तो ज़रूरत ही नहीं है। बोलोगे क्यों? क्योंकि ऑप्शन बाइंग करने वाले को स्टॉप लॉस की ज़रूरत नहीं है, वो ऑप्शन का प्रीमियम अपने आप में स्टॉप लॉस है, सिंपल सी बात है। और कभी भी ऑप्शन का चार्ट तो आप देख नहीं सकते हो कि हमें कॉल का कहाँ पहुँचेगा तो हम एग्जिट करें, पुट कहाँ पहुँचेगा तो एग्जिट करें, उसका चार्ट तो आप देख नहीं सकते। बोलोगे नहीं सर हम तो ऑप्शन में भी चार्ट देखते हैं। ऑप्शन में जो इंसान चार्ट देखते होंगे महा महापुरुष हो गए आप लोग, या अब चलो क्या बोलूँ मैं, मैं तो मुझे तो नहीं लगता है कि ऑप्शन की चार्ट देखने की ज़रूरत है। और चार्ट कभी भी आपको काम करेगा ऑप्शन के अंदर। चार्ट तो सिर्फ एक ही चीज़ का देखा जाएगा, किसका बताओ? इक्विटी का। आप कह रहे हो कि हम तो फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, तब भी हम फ्यूचर का चार्ट नहीं देखते, ठीक है, कभी कभी देख लेते हैं दस परसेंट केस में, नाइन्टी परसेंट तो हम इक्विटी का ही देखते हैं। क्योंकि डेरिवेटिव जो है, ये जो डेरिवेटिव है ये क्या है बताओ? ये तो बस एक परछाई है किसका? अंडरलाइन का। और अंडरलाइन क्या है? इक्विटी है। तो अंडरलाइन का चार्ट देखोगे ना, वो तो चार्ट अंडरलाइन जैसे घूमेगा, यानी कि equity, equity share, equity share, equity share अगर ऊपर जाएगा तो डेरिवेटिव भी आपका ऊपर मूव करेगा, कॉल भी ऊपर जाएगा, पुट नीचे जाएगा, सिंपल सी बात है। मार्केट अगर अंडरलाइंग नीचे जाएगा तो पुट ऊपर जाएगा, कॉल नीचे जाएगा, फ्यूचर आपका नीचे जाएगा।
ज़्यादा हो गया। अब देखो इतना तो अगर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आपको पता होना चाहिए ना कि कॉल पुट कैसे मूव करता है, फ्यूचर कैसे मूव करता है, ये सब डिपेंड करता है हमारे अंडरलाइंग पे जो कि इक्विटी है। तो आपको चार्ट तो इक्विटी का देखना है। आप मुझे बताइए फ्यूचर का चार्ट कैसे देखोगे? तीन महीने के लिए आता है वो चला जाता है, तो तीन महीने का चार्ट देखोगे, तीन महीने में दो महीने तो ट्रेड ही नहीं होता है, एक महीने लास्ट के मंथ में थोड़ा लिक्विडिटी आता है, तो एक महीने का चार्ट देख के डिसीजन लोगे। तो चार्ट तो आपको किसका देखना पड़ेगा, इक्विटी का ही, जो साल दर साल आप दस दस साल का हिस्ट्री मिल जाएंगे, चार्ट देखोगे तो हिस्ट्री से ही तो आप आगे बढ़ोगे ना। चलिए वापस आते हैं। तो मैंने क्या बोला, कॉल पुट वाले के लिए तो प्रीमियम मैक्सिमम लॉस कितना होगा, प्रीमियम, प्रीमियम से ज़्यादा तो कभी लॉस हो नहीं सकता है, तो उसको तो कभी भी स्टॉप लॉस की सोचना ही नहीं चाहिए। हाँ फिर भी देख सकते हैं कि चलो इक्विटी का एक लेवल हो गया कि हाँ जी इक्विटी इस लेवल से ऊपर जाएगा तो मुझे एग्जिट कर जाना चाहिए, तो ठीक है उस टाइम जो प्रीमियम है उस पर आप एग्जिट करिए, उसके लिए एग्जैक्ट प्रीमियम तो कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपल सी बात है। हाँ जी आइए वापस आते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि स्टॉप लॉस की ज़रूरत है किसमें, ऑप्शन में। बाकी ये तीन जो है, इक्विटी में इंट्राडे करते हो या फ्यूचर में इंट्राडे करते हो या ऑप्शन राइटिंग में आप इंट्राडे करते हो, ठीक है, इन तीनों को बिना स्टॉप लॉस तो कभी ट्रेड नहीं कर सकता है। तो मेरा मानना यह है कि आप स्टॉप लॉस लगाइए, काम खत्म कीजिए, इंट्राडे में हेजिंग की कोई ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, सिंपल सी बात है। अगर फिर भी, क्योंकि आपको मालूम है, देखो मैं इसका एक और लॉजिक देता हूँ क्यों नहीं स्टॉप, क्यों स्टॉप लॉस से ही हेज करना चाहिए। मैंने क्या बोला, स्टॉप लॉस से हेज करके काम खत्म कर लीजिए, क्योंकि देखो आपने मान लीजिए अपसाइड का एक पोजीशन लिया, अब अपसाइड पोजीशन कैसे लिया जाता है वो सब आपको पता है, मैं इसमें कुछ नहीं बोलूँगा। इक्विटी हो कोई तो इक्विटी आपको बाई करना होगा, इस तरीके से अपसाइड पोजीशन होता है। कोई फ्यूचर में ट्रेड करता है, फ्यूचर बाई करना होगा, उसको इस तरीके से ट्रेड लेना पड़ेगा। कुछ अगर राइटिंग करते हैं, कुछ अगर राइटिंग करते हैं तो किसका राइटिंग कर रहे हो जी, कॉल का राइटिंग कर रहे हो, पुट राइट करिए, ठीक है, कॉल राइटिंग करके आप अपसाइड का पोजीशन नहीं ले सकते, राइटिंग करने वाले को पुट राइट करना पड़ेगा, ठीक है। अब मान लीजिए किसी, अच्छा हाँ, ऑप्शन वाले को लेना है, ऑप्शन बाई करने वाले को, ठीक है, ऑप्शन बाई करने वाले को पोजीशन लेना है, तो बताओ ऑप्शन वाले कैसे लेंगे पोजीशन, अब सोच के देखो। तो ऑप्शन बाई करने वाले क्या करेगा बताओ, कॉल बाई करेगा, अपसाइड का पोजीशन हो गया आप को। अब देखिए डाउन साइड का पोजीशन किसी को लेना है, डाउन साइड पोजीशन कैसे लेगा, अब इंट्राडे में तो हो जाएगा, इक्विटी कैसे करोगे बताओ, आप इक्विटी सेल करोगे। आप कहते हो फ्यूचर, फ्यूचर भी सेल कीजिए जी। अब कह रहे हो राइटिंग करके करूंगा, तो अब डाउन साइड जाएगा तो मार्केट कौन का है, राइटिंग करना पड़ेगा किसको बताइए, कॉल, क्योंकि डाउन साइड जाएगा तो कॉल का राइटिंग वाले जो है पैसे बनाएगा आपका। अब मैं कहता हूँ नहीं ऑप्शन तो बाई करके हम कमाएंगे, तो पुट बाई कीजिए। देखिए इतने आपके पास चॉइस है। मार्केट में कोई अपसाइड पोजीशन लेना चाहता है उसके पास ये चार चॉइस है, मार्केट में डाउन साइड पोजीशन लेना चाहता है उसके पास ये चार चॉइस है। मैं जैसे ही बोलता हूँ कि आपको अपसाइड पोजीशन लेना है, डाउन साइड पोजीशन लेना है, तो ये समझ आना इसमें से कोई भी आपका आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ जाना चाहिए वो। ओके वापस आइए।
अब सोचिए, मार्केट में आप अपसाइड पोजीशन लेते हो, आप कब मार्केट में पोजीशन अपसाइड लेते हो? जब आपको लगता है चार्ट के बेसिस पे, न्यूज़ के बेसिस पे, मोमेंटम के बेसिस पे, हर चीज़ के बेसिस पे कि मार्केट ऊपर जाने वाला है। आप मुझे बताओ, मार्केट ऊपर जाने वाला है, आपके व्यूज ये कहता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, ठीक है, इसका मतलब आपको मोर देन 60 टू 70% से प्लस, 70% प्लस की पॉसिबिलिटी के मार्केट ऊपर जाएगी। अब रहा कि एडवर्स भी हो सकता है, आपके अगेंस्ट भी जा सकता है। आपने बोला कि मैं तो अपसाइड का ट्रेड ले रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, आप कह रहे हो मैं तो अपसाइड का ट्रेड ले रहा हूँ, तो अपसाइड का ट्रेड ले रहे हो यानी कि आपका व्यूज तो ये है कि 70% प्लस पोजीशन ये है, 70% प्लस का पॉसिबिलिटी ये है कि मार्केट ऊपर जाएगी, तो इसका मतलब एडवर्स जाएगा, आप गलत हो जाओगे, आप गलत हो जाओगे, इसकी पॉसिबिलिटी 30% है। अब सोचो, आपको क्या बोला, हेजिंग करने का एक ही तरीका है, इन्वर्स पोजीशन लेने पड़ेंगे। मतलब क्या हुआ कि एक ट्रेड आपका प्लस है तो एक ट्रेड आपको माइनस करना पड़ेगा, यही होता है हेजिंग। इसके अलावा दूसरा दुनिया में कुछ मिलेगा ही नहीं, जाके ढूंढ लीजिए आप कोई भी। हेजिंग के क्या होता है कि एक अपसाइड पोजीशन होता है, एक डाउन साइड पोजीशन होता है कि अगर इन्वर्स हो गया तो क्या होगा। देखो, आप अपसाइड का पोजीशन लेते हो तो आपका ऊपर गया तो गेन होगा, ठीक है, लेकिन अगर एडवर्स हो गया तो क्या होगा बताइए, लॉस होगा। अगर रॉन्ग हो गए आप, यानी कि डाउन हो जाएगा तो आप लॉस हो गए। आप सोचिए, आप दोनों पोजीशन लेके बैठते हो, दोनों पोजीशन लेके बैठते हो, तो आप कहते हो गेन का भी पोजीशन ले रहा हूँ, डाउन का भी पोजीशन, सॉरी गेन होने की पॉसिबिलिटी कितना है 70%, लॉस होने की पॉसिबिलिटी कितना है 30%। तो अब यहाँ पे अगर आप हेज करते हो तो ध्यान से सुनिए, हेज करने का मतलब है एक लॉस को मिनिमाइज करके आप बाहर निकल जाना। तो मैं कहता हूँ स्टॉप लॉस भी तो आपका वही कर रहा है, क्योंकि इंट्राडे ट्रेड में तो स्टॉप लॉस काम करेगा ना। स्टॉप लॉस कब काम नहीं करने का, जब आपका पोजीशन कैरी होगा, ओवरनाइट पोजीशन जाएगा जब आपका, यानी कि जब रात में तो आप स्टॉप लॉस लगा नहीं सकते, स्टॉप लॉस तो क्या होगा, रनिंग आवर में ही तो लगाओगे ना आप। इसलिए मेरा अपना मानना है कि रनिंग मार्केट में अगर कभी लगता है कि आपका व्यूज गलत हो गया तो व्यूज गलत हो गया तो ठीक है ना, स्टॉप लॉस हिट हो जाएगी। अब मान लीजिए, ध्यान से सुनिए, मार्केट जब ऊपर भी जाता है, अब क्या होता है देखो, आप अगर हेज करके बैठते हो, अगर हेज करके बैठते हो मतलब दोनों पोजीशन लेके बैठते हो, एक आपने अपसाइड लिया और एक डाउन साइड भी लिया, दोनों पोजीशन लेके बैठा तभी तो आप हेज हुए ना। अगर आप स्टॉप लॉस ना लगा के हेजिंग करके चल रहे हो तो क्या सिचुएशन आएगा देखो, हेजिंग कर रहे हो मतलब एक आपका अपसाइड एक डाउन साइड है। अब सोचिएगा, जब आपका मार्केट ऊपर जा रहा होगा ना तो डाउन साइड वाले जो ट्रेड होगा उसमें लॉस हो रहा होगा। ये तो जिसने भी हेजिंग किया उसको पता होगा कि हम मार्केट अपसाइड के लिए पैसे लगा रहे हैं, अपसाइड के लिए पैसे लगा रहे और ऊपर गया मार्केट तो अब फायदा होगा, और वो जो दूसरे ट्रेड लिया है ना काउंटर ट्रेड डाउन साइड वाले बचाने के लिए, हेज करने के लिए, उसमें आपको नुकसान हो रहा होगा। तो जब आपको पता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है और उसमें 70% प्लस की पॉसिबिलिटी है तो जब वो पॉसिबिलिटी गलत होगा तो ऑटोमेटिक स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाएगा ना, नहीं तो क्या होगा, देखो कमा भी रहे हो और कमाई अपने आप नेट ऑफ हो रहा है वो लॉस करके, जो इन्वर्स पोजीशन है ना उससे जो लॉस हो रहा है ना आपको, ये कमाई को कम करता जा रहा है बार बार, तो मज़ा ही नहीं आएगा। आपने देखा कि मार्केट ऊपर जाने वाला है और ऊपर जाएगा भी। आप एक चीज़ याद रखिए, मार्केट को अगर सही में आप अगर फॉरकास्ट कर पा रहे हो और आप कहते हो कि मार्केट ऊपर जाएगा, तो 10 में से 7 ट्रेड में ऊपर जाएगा, 3 ही ट्रेड ऐसा होगा जो नीचे जाएगा आपका, ठीक है। तो अब सोचो 7 ट्रेड तो मेरे फेवर में ही जाएगा। 70% पॉसिबिलिटी का मतलब ये होता है कि 10 में से 7 ट्रेड जो होगा ना, 10 में से 7 ट्रेड मेरे फेवर में जाएगा। अब मेरे फेवर में ट्रेड तो जा रहा है, लेकिन वो जो काउंटर ट्रेड लिया है मैंने हेज करने के लिए, जो कहता है कि डाउनसाइड के लिए लिया था, क्योंकि वो उसमें तो लॉस हो ही रहा होगा, वो लॉस ना ये प्रॉफिट को ख़त्म कर देगा और आपको कुछ मिलेगा नहीं, बहुत कम मिलेगा। और अगर गलती से नीचे चला गया तब तो उस केस में तो लॉस होना कंफर्म ही है। बोलोगे कैसे? क्योंकि आपका जो अपसाइड पोजीशन होगा वो अपसाइड पोजीशन में तो लॉस होगा ही होगा और ये डाउन साइड में प्रॉफिट होगा, लेकिन प्रॉफिट इतना ज़्यादा नहीं होगा कि उस लॉस को कंपनसेट करेगा। यानी कि मतलब क्या हुआ, देखो चाहे आप हेज क्यों ना कर लो, कंक्लूजन ये है कि चाहे आप हेज क्यों ना कर लो, अगर एडवर्स गया मार्केट तो लॉस कंफर्म है, लेकिन हाँ लॉस जो होगा वो कम लॉस होगा। तो मैं कहता हूँ एडवर्स गया तो जब लॉस हमारा कंफर्म है तो ये स्टॉप लॉस से ही हम लॉस कंफर्म करके एग्जिट कर लेते हैं, क्योंकि जैसे ही मैं मार्केट में मेरा व्यू गलत होता है तो गलत हो गया तो, तो वैसे भी गलत हो गए। हमने सोचा था ऊपर जाएगा और नहीं गया, और एक लेवल से नीचे जाते हैं हमें तो लगता है कि अब तो ये निकलना ही है, तो एग्जिट कर लीजिए ना, बात खत्म करिए, स्टॉप लॉस ज़्यादा बेटर था। तो यानी कि मेरा अपना, मेरे सोच जो कहता है, मेरा एक्सपीरियंस जो कहता है, मेरा जो एनालिसिस कहता है, इंट्राडे ट्रेड करना है छोड़ दो, भूल जाओ, <coughs> स्टॉप लॉस लीजिए, सिंगल ट्रेड लीजिए, ज़्यादा बेटर है। लॉस हो जाता है तो लॉस से आप एग्जिट करके कट करके निकलिए, वो क्योंकि हेजिंग में भी वही काम करते हो, स्टॉप लॉस में भी वही होता है, ठीक है। क्या होता है स्टॉप लॉस कुछ लोग नहीं यूज इसलिए नहीं करते क्योंकि स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, मार्केट बाहर आ जाता है। मतलब क्या हुआ, आपकी, आपने स्टॉप लॉस लगाया तो क्या होगा, आपका स्टॉप लॉस जाकर टच करेगा और फिर मार्केट रिवर्स हो जाएंगे आपके पहले वाले पोजीशन पे, तो लगेगा कि अरे स्टॉप लॉस नहीं लगाया होता तो हमें तो प्रॉफिट हो रहा होता। <clears throat> देखिए ऐसे पोजीशन जो होते हैं ना, 1 से 2 बार होता है, 10 में से 10 बार नहीं होगा ऐसा, 2-4 बार होता है ऐसा, सबके साथ होता है, हमारे साथ भी होता है। लेकिन वो जो चीज़ होता है ना, वो उसको इतना स्ट्रेट स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं, अरे अगर मैं एक स्टॉप लॉस नहीं लगाया होता तो आज इतने प्रॉफिट में होता, इतने प्रॉफिट में होता। अपॉर्चुनिटी लॉस निकाल के बैठ बैठ के हमने ना अपने माइंड को होते इस तरीके से ट्रेंड कर देते हैं कि अगले दिन स्टॉप लॉस लगा ही नहीं देता। याद रखिएगा, ऐसा कोई भी चीज़ आप कभी भी अपॉर्चुनिटी लॉस को काउंट करके ना आप अपना डिसीजन मत लीजिए मार्केट में। चलो वापस आते हैं, लंबा होते जा रहा है मुझे लग रहा है वीडियो, वापस आते हैं।
तो चलो इंट्राडे पे हमने बहस कर लिया, मेरा अपना ओपिनियन था, फिर भी अगर आपको हेज करना चाहोगे तो यही हेज कर लीजिए जो मैं आपको दो चार एग्जांपल जो बता रहा हूँ ओवरनाइट पोजीशन के लिए। चलिए अब आते वापस आते हैं, डिलीवरी की बात करते हैं। इक्विटी में डिलीवरी लेते हैं कुछ लोग, ठीक है। अब डिलीवरी लेने वाले तो सिर्फ अपसाइड का ट्रेड कर सकता है, डाउन साइड का ट्रेड तो वो कर ही नहीं सकता। सोचने वाली बात है, सोचो कैसे। देखो अगर कोई डिलीवरी लेता है इक्विटी का तो, तो सिर्फ प्लस ही कर सकता है ना, माइनस करके तो डिलीवरी नहीं ले सकता। मतलब आप सौ आज सेल कर दीजिए और फिर आप उसको दस दिन तक होल्ड करिए, दस दिन बाद बाई कर लीजिए, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं। तो डाउन साइड ट्रेड अगर किसी को लेना है तो सिर्फ फ्यूचर में ही पॉसिबल है या आपका ऑप्शन में पॉसिबल है। अगर कोई मार्केट में ये चाहता है कि आने वाले टाइम पे Stock Market में कोई न्यूज़ ऐसा आने वाला है जिससे मार्केट नीचे जाएगा, उससे हम पैसे बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको डेरिवेटिव में ही जाना पड़ेगा, इक्विटी में आप कभी भी ये काम नहीं कर सकते। ठीक है जी, चलिए वापस आते हैं। हाँ जी, तो आपको क्या करना होगा, ओनली अपसाइड के लिए ट्रेड करोगे, आप सिर्फ प्लस लेके चलोगे। अब जब इक्विटी में हमने प्लस लेके बैठे हैं तो अब इसको अब क्या हेज करना, अब इसका तो रिस्क यही हो गया ना कि हम इक्विटी होल्ड करके बैठे हुए हैं, Stock Market नीचे चला जाएगा तो क्या होगा बताइए, लॉस हो जाएगा। अब हम इसको हेज करना चाहते हैं, इसको कहते हैं इक्विटी के पोर्टफोलियो को हेज करना। ठीक है, देखिए इक्विटी के पोर्टफोलियो को हेज करने वाले काम हंड्रेड परसेंट टाइम तो आएगा नहीं। ठीक है, इसको हेज करने के लिए हम लोग इंडेक्स को यूज़ करते हैं। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए अब इक्विटी किसी ने अब होल्ड किया है, अब होल्डिंग के लिए देखो मैंने जो बोला था आपको कि मैक्सिमम चार ट्रेड लेके चलिए, तो वो चार ट्रेड यानी कि फोर ट्रेड जो होता है ना वो ट्रेडिंग के नज़रिए से बोला था, होल्डिंग के नज़रिए से नहीं। होल्डिंग के नज़रिए से आप टेन ट्वेंटी तक आप पोर्टफोलियो बना सकते हो। ठीक है, अलग अलग सेक्टर में आप डाइवर्सिफाई कर लीजिए, आपने बैंकिंग सेक्टर ले लिया, आपने आईटी वाले ले लिया, आपने क्या कहते हैं फाइनेंशियल सर्विसेज ले लिया, आपने एफएमसीजी ले लिया, अलग अलग यानी कि जो है आपने फार्मा का भी कुछ स्टॉक ले लिए। तो हम कहते हैं कि दस सेक्टर में हमने डाइवर्सिफाई कर दिया। अब हमारे पास मान लीजिए दस लाख का, बीस लाख का, पचास लाख का हमारे पास पोर्टफोलियो है। ठीक है जी, अब किसी के पास जब फिफ्टी लाख का पोर्टफोलियो है तो अब ये लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं। ध्यान से देखिए, लॉन्ग टर्म होल्ड करने का बेनिफिट क्या होता है, आपका जो टैक्स होगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ठीक है, और एक ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी कम आता है। तो कुछ ऐसे लोग होते हैं, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो लॉन्ग टर्म का जो स्टॉक होल्ड करते हैं वो कभी हेज करने का सोचता ही नहीं है। मेरा अपना मानना है कि लॉन्ग टर्म के लिए जब भी होल्ड करते हो तो उसको भी हेज कर लेना चाहिए। अगर लगता है कि हाँ अब जो होता है अब सिचुएशन थोड़ा सा आउट ऑफ द कंट्रोल हो रहा है, लेकिन यही फॉरकास्ट करना ही बहुत मुश्किल होता है कि कौन सी सिचुएशन को हम बोलेंगे कि अब मार्केट नीचे जाएगा, यही तो फॉरकास्ट करना मुश्किल है। ठीक है, तो चलो वो तो वो मार्केट फॉरकास्ट करना एक डिफरेंट थिंग्स है, हम उस पर बहस नहीं कर रहे अभी। ठीक है, अभी तो मुझे कहना है कि अगर कोई हेज करना चाहे इक्विटी के पोर्टफोलियो को तो कैसे हेज करेगा। इक्विटी पोर्टफोलियो को हेज करने के लिए उनके पास एक ही चॉइस है, वो क्या करेगा, निफ्टी में पोजीशन लेंगे। ध्यान से सुनेंगे, निफ्टी फ्यूचर से हेज करेगा वो अपने आप को। कॉल पुट से कभी भी हेजिंग नहीं कर सकते। जिसने भी आपको बताया है ना, मैंने एक दो वीडियोज वगैरह देखा था, सब कहते हैं कि कॉल ले लो, पुट ले लो, हेज हो जाओ। अरे कैसे हो जाएगा, उसमें टाइम वैल्यू इतना होता है, वो एक महीने का हेजिंग कॉस्ट आपका पाँच परसेंट आएगा, ठीक है। एक महीने में कोई आपका पोर्टफोलियो पाँच परसेंट जितना नुकसान नहीं देगा ना, उससे ज़्यादा का नुकसान आपका कॉल पुट के प्रीमियम में चला जाएगा, ठीक है। तो देखो बहुत सारे चीज़ होता है, बहुत सारे चीज़ होता है, बोलना है जो मर्जी बोल दो, बोलना है जो मर्जी बोल दो, सुनने वाले सुने, यूज़ करे ना करे, व्यूज आ गया वीडियो का, हमारा काम तो बन गया, हमारा तो एड रेवेन्यू आ गए, मोनेटाइज किया हुआ है, बात खत्म। वही चलता ही है आज के रेट पे। यूट्यूब पे मैंने सिंपल सी बात देखा है, ए बी सी डी आता नहीं है किसी चीज़ों को और हेजिंग का वीडियो बनाने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, कॉल पुट से कभी भी हेजिंग नहीं कर पाओगे आप अपने पोर्टफोलियो को। समझ में आया बात? बोलोगे क्यों नहीं कर पाएंगे सर, हम तो करते हैं, एक काम करते पुट खरीद लेते, जैसे बोला तो है किसी ने कि अच्छा जी हम पुट खरीद लेंगे। अब ज़्यादा फिर लंबा हो जाएगा, फिर कुछ निकल जाएंगे, होता क्या है, फिर मेरे मुंह से कुछ निकल जाएगा, फिर लगे सर आप बहुत बुरा बुरा बोलते हो, ये है वो है। चलो वापस आते। अगर आप पुट खरीदने जाओगे ना, ठीक है, किसका पुट खरीदोगे? आपके पास बीस स्टॉक का पोर्टफोलियो है, बीस स्टॉक के साथ किसका पोर्टफोलियो मैच होगी? आप बोलोगे निफ्टी का मैच होगा। निफ्टी ढाई परसेंट तीन परसेंट नीचे भी अगर जाएगा ना, उसका पुट प्रीमियम भी देखने जाओगे तो आपको सौ डेढ़ सौ का मिल जाएगा, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हो गया कि प्रीमियम कॉस्ट इतना ज़्यादा होगा, वो भी मंथ का, एक मंथ का हेजिंग कर पाओगे। वन मंथ के हेजिंग में आपका पाँच परसेंट कॉस्ट निकल जाएगा। प्रीमियम जो पे किए होगे वो प्रीमियम तो आपका क्या हो जाएगा, वो पूरा का पूरा खत्म होगी ना, वो प्रीमियम का जो टाइम वैल्यू कॉस्ट है ना, वो पाँच दस परसेंट निकल जाएगा, जिसकी वजह से आपको मिलेगा नहीं। फ्यूचर से क्यों हेज कर सकते हैं? क्योंकि फ्यूचर में टाइम वैल्यू जीरो होता है। समझ में आया बात? चलिए वापस आते हैं, हम इसमें बहस ना करें। चलो बताता हूँ फिर से। अगर किसी के पास फिफ्टी लाख का मान लीजिए स्टॉक है, तो उसको कैसे कोई हेज कर सकता है, ठीक है। याद रखना मैं ये वीडियो मैं सबके लिए बता रहा हूँ, क्योंकि आपको भी पता है F I I D I I अगर अपने आप में हेज करता है तो उसको हेज करके देने वाले कौन होते हैं? हमारे जैसे प्रोफेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट ही होता है, ठीक है। तो अगर आप में से कोई बहुत सारे लोग, बड़े-बड़े लोग भी होंगे, बड़े-बड़े इन्वेस्टर होंगे, है मेरे <laughs> Channel पे है, मिलियंस वाले व्यूज वाले भी क्या कहते हैं सब्सक्राइबर वगैरह है, वो लोग बड़े-बड़े अमाउंट भी लगाते होंगे, और बट वो फाइनेंस बैकग्राउंड से नहीं है तो उनको कभी ये सब चीज़ पता नहीं चला होगा। तो इसीलिए मैं उनको बताता हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनेंगे, जिनको लगता है कि हमने अपने इक्विटी पोर्टफोलियो को हेज करना है उनके लिए बताता हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनते रहिएगा। मान लीजिए आपके पास फिफ्टी लाख का स्टॉक है, ठीक है, फिफ्टी लाख का स्टॉक है आपके पास पड़ा हुआ है। अब किसी एक लेवल पे जाके अब क्या होगा कि मार्केट तो एक लेवल पे कहीं पे टॉप बनाएगा, वो आपको पता चल जाएगा। फॉरकास्ट करने की मैं बात कर रहा हूँ कि अभी नहीं कर रहा। आपको लग रहा है कि चलो ठीक है मार्केट सेवनटीन थाउजेंड पे चला गया और बार बार जो यहाँ पे सेवनटीन, जैसे अभी सिक्सटीन थाउजेंड पे रुक रहा था, अभी सोलह हज़ार से नीचे नाइन, आ, क्या कहते हैं फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे जैसे रुक रहा था ना, वो लेवल था हेजिंग करने वाले, क्योंकि दो बार तीन बार टेस्ट कर रहा है बार बार, अब वहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट करने लग गए, यानी कि मार्केट में अब उतना दम नहीं बचा है, ठीक है। तो उस केस में अगर मार्केट नीचे जाएंगे तो आपके पोर्टफोलियो नीचे जाएगा ही जाएगा, ये चीज़ याद रखेंगे।
क्योंकि अगर आपके पोर्टफोलियो में 10 या 20 स्टॉक है, ध्यान से सुनेंगे, अगर 20 स्टॉक है आपके आपके पोर्टफोलियो के अंदर, तो आपके पोर्टफोलियो का मूवमेंट और निफ्टी के मूवमेंट ना मैच करेगी। ये अगर नहीं पता है किसी को तो मैं बोल दूं, आप मार्केट में जाके चेक भी कर सकते हो, ठीक है। हमारे पास 20 स्टॉक है, ध्यान से सुनेंगे। जिस दिन निफ्टी आपका नीचे जा रहा होगा, जिस दिन निफ्टी नीचे जा रहा होगा, आपके पोर्टफोलियो किसी भी हाल में प्लस नहीं होगा, नहीं होगा मीन्स नहीं होगा। अब देखो 2-4 पॉइंट की तो बात नहीं कर रहा मैं, आज अगर निफ्टी 50 पॉइंट नीचे, कहाँ चला गए जी, कहाँ चले गए जी यार, हाँ जी, मैं कहता हूँ निफ्टी आपका माइनस पचास पॉइंट है, 50 पॉइंट अगर माइनस निफ्टी हो जाए और आपके पोर्टफोलियो प्लस दिख जाए, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, याद रखेंगे आप। यानी कि क्या हो गया, मैं सिंपली एक बोल रहा हूँ कि आपके पोर्टफोलियो की मूवमेंट निफ्टी के मूवमेंट से मैच करेगा ही करेगा, क्योंकि निफ्टी अपने आप में कुछ है ही नहीं। निफ्टी जो है एक मार्केट की रिफ्लेक्शन है, एक स्टॉक की ओवरऑल पोर्टफोलियो, ओवरऑल पोजीशन को रिफ्लेक्ट करता है निफ्टी, तो निफ्टी नीचे जाएगा। आपको लग रहा है कि हमारे को अब, मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि मार्केट फॉरकास्ट करना पड़ेगा, हेजिंग हर टाइम नहीं किया जाता है, हेजिंग जो होता है हर सेकंड नहीं किया जाता है, हेजिंग एक पर्टिकुलर पॉइंट पे किया जाता है और फिर वो एक जैसे ही आपको रिस्क लगा कि ये रिस्क है, अब ये रिस्क ख़त्म हो गई, तो उस टाइम आपको एग्जिट कर जाना होगा। जैसे, जैसे हमने बोला कि आपको हेलमेट पहन के चलना चाहिए, अगर आप बाइक ड्राइव करते हो तो आप अपने आप को हेज करते हो। तो मैं कहता हूँ 1 किलोमीटर दूर हमारा सब्जी मार्केट है, हम सब्जी खरीदने जा रहे हैं और गली गली होके जाएंगे, 10 15 20 के स्पीड में हम बाइक चलाएंगे और हम सब्जी खरीद के लेके आ जाएंगे। तो आप मुझे बताओ उतने छोटे से 1 किलोमीटर की दूरी पे जा रहे हैं, क्या वहाँ पे भी आपको हेलमेट पहन के जाने की ज़रूरत है क्या? क्या ज़रूरत है? मुझे तो नहीं लगता है। जहाँ पे रिस्क ही नहीं है, हाईवे पे जा ही नहीं रहे, गली के थ्रू हम अपने, अपने एरिया में 1 किलोमीटर दूर जा रहे हैं सब्जी लेके आना, वहाँ पे हेलमेट पहनने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि वहाँ रिस्क नहीं है। फिर भी अगर कोई लगता है कि नहीं हम तो फिर भी तब भी पहन के जाएंगे, तो पहनिए। वहाँ पे आपको हेलमेट पहनने का कॉस्ट नहीं है, लेकिन यहाँ पे हेलमेट पहनने का कॉस्ट है, यहाँ पे हेज करने का कॉस्ट आएगा। मान लीजिए वहाँ पे ये बोल दिया जाए कि जब भी हेलमेट पहनते हो आप हेलमेट रेंट पे लेके आते हो, ऐसे सोचो आप, यानी कि हेज करने का कॉस्ट आता है। जब भी आप, आप बाइक पे हेलमेट पहनते हो तो उस टाइम आपको कुछ रेंट पे करना पड़ता है हेलमेट के लिए। तो आप सोचो क्या उस केस में सब्जी खरीदने जा रहे हो, सब्जी खरीदने टाइम हेलमेट पहन के जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए? बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि रिस्क नहीं है वहाँ पे सर फूटने का। जब सर फूटने का रिस्क नहीं है तो हम क्यों वहाँ पे रेंट पे लेके रेंट का पैसे खर्चा करें? सिंपल सी बात है। यानी कि हेजिंग हमें तभी करना चाहिए जब ज़रूरत महसूस हो, जब हम हाईवे पे जा रहे, जब हमें लग रहा है कि वहाँ पे सर फूटने की पॉसिबिलिटी है, तब हमें हेज करना चाहिए, तब हम रेंट पे लेके आए ताकि खर्चा भी करें तो खर्चे का कुछ मायने रहे। हेजिंग हमें तब करना चाहिए जब हमें लगे कि हमारा रिस्क है, विदाउट रिस्क हेज करने की ज़रूरत नहीं है।
जब तक मार्केट ऊपर चल रहा है, जैसे अभी मार्केट 16,000 को क्रॉस करके ऊपर चल रहा है, अभी हेजिंग की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अभी मार्केट में ट्रेंड ले रखा है, बहुत दिनों के एक रेसिस्टेंस 16,000 के ऊपर चल रहा है, अभी चलने दीजिए, ठीक है। जब वहां पे रेसिस्टेंस बनेगा तो दिखेगा, ऐसे नहीं होता है एक दिन के रेसिस्टेंस नहीं बनती है, वो एक हफ्ते एक महीने मार्केट वहां बिताएगा तब लगेगा कि हाँ अब ये रेसिस्टेंस बन गई, ठीक है। मान लीजिए मार्केट जाता है 17,000 पे, 17,000 पे मार्केट गया और मार्केट वहाँ पे जाने के बाद अब मार्केट वहाँ टाइम पास करने लग गया, एक हफ्ते वहाँ टाइम पास किया, ठीक है, उसके बाद पंद्रह फिफ्टीन डेज टाइम पास किया, एक महीने से वहाँ मार्केट उसको क्रॉस नहीं कर पाया, अब लगा कि हाँ एक रेसिस्टेंस बन गया ये, अब मुझे लगता है इसके ऊपर जाने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, उस 17,000 के लेवल पे क्या कीजिए, आप निफ्टी का फ्यूचर बेच दीजिए। ध्यान से देखिए, निफ्टी का फ्यूचर बेच दीजिए। अब कितना फ्यूचर बेचोगे इस पर डिपेंड करता है, इसके लिए हम लोग बीटा देखने जाते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा टेक्निकल हो जाएगा, उतना हम लोग वहाँ पे नहीं देखने जाते। बस सिंपली ऐसे समझ जाइए कि अगर आपका 50 लाख का स्टॉक है, 50 लाख का स्टॉक है, तो मान लीजिए 50 लाख का स्टॉक का मूवमेंट और निफ्टी के जो मूवमेंट होगी ना वो ज़रूरी नहीं है मैच करेगी। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मैंने क्या बोला, अगर आपके स्टॉक नीचे जाएगा तो निफ्टी भी नीचे जाएगा, अगर आपका स्टॉक नीचे जाएगा तो निफ्टी भी नीचे जाएगा, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि निफ्टी 1% नीचे जाएगा तो आपका स्टॉक का वैल्यू भी 1% नीचे जाएगा, ये ज़रूरी नहीं है। तो इसके लिए क्या होता है, आपके जो पोर्टफोलियो ना उसका बीटा चेक किया जाता है, ठीक है। तो आप बीटा टेक्निकल थोड़ा सा हो जाता है, बीटा ऐसे समझिए कि निफ्टी अगर 1% डाउन जाता है और आपके पोर्टफोलियो 2% डाउन जाता है, ध्यान सुनेंगे, निफ्टी अगर 1% डाउन जाता है और आपके पोर्टफोलियो अगर 2% डाउन जाता है, मतलब बीटा 2 टाइम्स है। बीटा बताता है relationship between change in Nifty and change in portfolio, जो आपका 20 स्टॉक का पोर्टफोलियो है। ये आपको पास्ट ट्रेंड के बेसिस पे होता है और कोई ज़रूरी नहीं पास्ट ट्रेंड जो होते हैं फ्यूचर में कंटिन्यू करता है। मान लीजिए ओवरऑल, ओवरऑल आपको सिचुएशन अगर ये दिखता है कि अच्छा निफ्टी 1% नीचे जाता है तो हमारा पोर्टफोलियो 2% नीचे जाता है, मतलब क्या होगा, ध्यान सुनो, निफ्टी का एक रुपये का लॉस गेन आपके स्टॉक का 2 रुपये का लॉस गेन होगा। इसका मतलब अगर आपका 50 लाख का स्टॉक है तो 50 लाख का निफ्टी अगर आपने बेच दिया, फिर कुछ लोग बोलेंगे कि निफ्टी में अगर बेचूंगा फ्यूचर तो मुझे पैसे की भी तो जरूरत पड़ेंगे, पैसे अलग से लाने की जरूरत नहीं, वही 50 लाख का जो स्टॉक है उसको आप प्लेज कर दीजिए, उसी प्लेज करके मार्जिन ले आइए, उसी मार्जिन से हेज कर दीजिए तो आपका पोजीशन जो है वो हेज हो जाएगा, उसके लिए अलग से पैसे लाने की जरूरत नहीं पड़ेंगे। तो 50 लाख का आपका स्टॉक था उसको आपने प्लेज किया, मान लीजिए उसमें से आपका 85% आपका फंड दे दिया जाता है, ठीक है, तो उस आपका 50 में से 80, चलो 40 लाख आपका वापस आ गया, उसी 40 लाख से आप फंडिंग कर सकते हो, ठीक है। हमने क्या करना है, निफ्टी बेचना है। कितने का निफ्टी बेचना है, क्या 50 लाख का स्टॉक है तो 50 लाख का कॉन्ट्रैक्ट लूँ मैं निफ्टी का? कोई ज़रूरी नहीं है 50 लाख का ही लेना है। पहले देख लीजिए कि इस दो आपके पोर्टफोलियो का बीटा कितना है, वो बीटा आप निकाल सकते हो, ठीक है। अगर किसी को निफ्टी 50 का स्टॉक का बीटा देखना है तो चलो मैं आपको दिखा देता हूँ उसका, तो आप देख सकते हो बीटा।
निफ्टी उस पर चले जाओ, निफ्टी इंडिसेज, ठीक है जी, निफ्टी इंडिसेज पे चले जाइए, एक वेबसाइट है उस पर निफ्टी इंडिसेज टाइप करोगे वहाँ पे आपका कुछ मिलेगा। निफ्टी इंडिसेज पे जाना और यहाँ रिपोर्ट पे जाना, यहाँ पे आपको मंथली रिपोर्ट कुछ दिख रही होगी, ठीक है, ये मंथली रिपोर्ट पे जाना आप, और यहाँ पे देखिए मार्केट वेटेज और बीटा कुछ दिख रहा है, इस बीटा पे आप क्लिक करना, ठीक है। बीटा पे जैसे आप क्लिक करोगे तो एक आपका फाइल जो होगा डाउनलोड हो जाएगा। वो जो डाउनलोड फाइल होगा उसमें आपका निफ्टी फिफ्टी का बीटा जो होता है वो स्टॉक निकाल के दे देता है आपको, ठीक है। तो आप अपने पोर्टफोलियो का बीटा देख लीजिए, अब ये सब डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आप अपना चेक कर लीजिए, फिफ्टी स्टॉक होगा उसमें, फिफ्टी स्टॉक का जो बीटा होगा बीटा दिखा देगा। अगर मान लीजिए किसी स्टॉक का बीटा आपको टू दिखता है तो समझ जाना क्या है मतलब पता है कि जो आपका निफ्टी में और उसके स्टॉक में जो मूवमेंट होगा वो टू टाइम्स का आता है। निफ्टी में एक परसेंट चेंज आता है तो आपके स्टॉक में दो परसेंट चेंज आता है, ठीक है। इतना आपका बस थोड़ा सा ध्यान लेके चलना है, अब उससे ज़्यादा हम लेके नहीं चलेंगे। आ, चलो वापस आते हैं। तो उस केस में क्या करना पड़ेगा कि आपका अगर 50 लाख है, आपका बीटा मान लीजिए कितना है आपके, हाँ पोर्टफोलियो का बीटा कैसे निकालोगे, आपने 20 स्टॉक ले रखा है तो 20 स्टॉक का 20 का 20 बीटा आपको पता होना चाहिए, और 20 स्टॉक का बीटा को ऑन एन एवरेज वेटेज के बेसिस पे वेटेड एवरेज कर दीजिए, वो आपका बीटा आ गया। मान लीजिए आपके पोर्टफोलियो का बीटा टू आ गया, इसका मतलब क्या हो गया पता है, निफ्टी अगर एक रुपये से चेंज होगा, अगर निफ्टी एक परसेंट से चेंज होंगे तो आपके पोर्टफोलियो दो परसेंट चेंज होगी। यानी कि क्या होगा, देखो फिफ्टी लाख का स्टॉक में आपका दो परसेंट का लॉस होगा, लेकिन यहाँ पे अगर आप 50 लाख का पोजीशन लेते हो निफ्टी फ्यूचर में तो आपका सिर्फ एक परसेंट का प्रॉफिट होगा, क्योंकि मार्केट नीचे जा रहा है, मार्केट नीचे जा रहा है, अरे रुक जा भाई, हाँ जी, मार्केट नीचे जा रहा है, आपने निफ्टी क्या किया बताइए, बेच दिए, निफ्टी बेच दिए और निफ्टी में एक परसेंट का मूवमेंट आया, निफ्टी आपने फिफ्टी लाख का बेचा है, तो आप मुझे बताइए फिफ्टी लाख का निफ्टी बेचा है, एक परसेंट हो गई आपका, तो मुझे बताइए फिफ्टी थाउजेंड का क्या हो जाएगा आपका, फिफ्टी थाउजेंड का आपका प्रॉफिट होगा, क्योंकि मार्केट नीचे गया, फिफ्टी लाख का आपका पोजीशन है, फिफ्टी लाख का पोजीशन है, एक परसेंट मूवमेंट हुई तो फिफ्टी लाख का जो वन परसेंट होगा वो आपका कितना हो जाएगा बताइए, फिफ्टी थाउजेंड का, ठीक है। तो फिफ्टी थाउजेंड का आपका प्रॉफिट हुआ यहाँ पे, लेकिन आपका जो पोर्टफोलियो था, आपके इक्विटी जो था वो कितना था, फिफ्टी लाख का इक्विटी था, और इसमें आपका दो परसेंट का मूवमेंट आ गया डाउन साइड का, तो उसमें तो आपका वन लाख का लॉस हो चुका रहेगा। तो आप मुझे बताइए क्या आप परफेक्ट हेज हो पाए, नहीं हेज हो पाए। इसीलिए जब बीटा आपका टू टाइम्स होगा तो आपका जो निफ्टी का वैल्यू रखना पड़ेगा ना, टू टाइम्स रखना पड़ेगा, यानी कि आपको आ, तभी तो जाके मैच होगी ना, तभी तो वैल्यू मैच होगी, अदरवाइज परफेक्ट हेज कैसे होगे। आपने क्या करा, यहाँ पे फिफ्टी लाख का नहीं हंड्रेड लाख का आपने क्या कर लिया, निफ्टी को बेच दिया। अब हंड्रेड लाख का निफ्टी कैसे बेचोगे आप देख लीजिए काउंटिंग करके, ठीक है। आप कैलकुलेशन कीजिए, एक लॉट कितने का चल रहा है, पचास क्वांटिटी है, सिक्सटीन थाउजेंड का आपका क्या कहते हैं वैल्यू चलता है, ठीक है। तो उसके बेसिस पे आप देख लीजिए कितने लॉट लेने पड़ेंगे, उस लॉट के बेसिस पे आप कैलकुलेशन कर सकते हो।
जैसे ये देखिए 50 मल्टीप्लाई बाय 16,000, ये हो गया हमारा 8 लाख का एक कॉन्ट्रैक्ट हो गया, आपका 100 लाख पड़ना पड़ेगा डिवाइडेड बाई 8, यानी कि यही हो गया, हम कह सकते हैं 12 लॉट के आसपास आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। 12 लॉट के आसपास कोई ज़रूरी नहीं एग्जैक्टली होना चाहिए, थोड़ा सा एक लॉट ऊपर नीचे हो जाएगा। 15 लॉट अगर आप 12 लॉट ले लेते हो तो मोटा मोटा एक लॉट आपका कितने के जाएगा, एक लॉट आपके 1 लाख के आसपास जाएगा। तो हम कह सकते हैं 12 लाख का आपका फंड की ज़रूरत पड़ेंगे, चलो 12 से 15 लाख मान लीजिए, 15 लाख की आपको फंड की ज़रूरत पड़ेंगे। ये 15 लाख आपको खुद से लाने की ज़रूरत नहीं है, इसी 50 लाख का जो आपका स्टॉक है, इसी 50 लाख के स्टॉक को आप प्लेस कर दीजिए, उसी प्लेस से जो आया हुआ पैसे भेज दीजिए। अब क्या हुआ ध्यान से सुनिए, जब निफ्टी 17,000 के आसपास गया, मार्केट वहाँ टाइम स्पेंड करने लगा, तो आपने क्या बोला, चलो हम निफ्टी को बेच देते हैं। और अब याद रखिएगा, जब निफ्टी जब वहाँ पे 17 पे बिताने लग गया तो हो सकता है वो क्या होगा, डाउन आएगा, डाउन आएगा, डाउन आएगा। मान लीजिए 16,000, 15,000, 1,000, 2,000 पॉइंट का करेक्शन हुआ, अगर, क्योंकि देखो करेक्शन तो आना है, 1000 2000 पॉइंट की करेक्शन तो आना है, ये मत सोचिएगा जिस तरीके से चल रहा है चलता ही रहेगा, ठीक है। लेकिन दिक्कत यही कि कौन सी लेवल पे आएगा हमें नहीं पता, हमें नहीं पता। अब होता क्या है देखो, 17,000 से नीचे आया, 500 पॉइंट नीचे आया, फिर ऊपर चला गया, तो ठीक है जाने दीजिए। आपको एटलीस्ट क्या हुआ ध्यान से देखो, जब आपका निफ्टी बेचा था 17,000 पे, दोबारा निफ्टी 17,000 पे आ गया, तो क्या फ़र्क पड़ता है, आपको निफ्टी जीरो पे हो गई, लेकिन आपका पोर्टफोलियो फिर उस लेवल पे आ गया होगा, तो कम से कम पोर्टफोलियो का 1 लाख का जो लॉस होने वाला था, मान लीजिए हमने बोला कि 2% का डाउनफॉल आ गई, 2% का डाउनफॉल, इसमें जो 1 लाख का लॉस होता, कम से कम वो 1 लाख का लॉस दोबारा आपका उस पुराने वाले लेवल पे आ चुका होगा, तो लॉस तो नहीं हुई ना। आपका लॉस जो होगा वो, वो जो पोर्टफोलियो का लॉस था निफ्टी ने बचाया। मान लीजिए दोबारा 17,000 के क्रॉस कर गए मार्केट, तो जैसे ही अब आपका रेसिस्टेंस बना था 17,000, 17,000 के ऊपर निकल गई, तो अब जो होता है वो रिस्क खत्म हो गई, आपका जो डाउन साइड वाला रिस्क थी, तो ठीक है आप नो प्रॉफिट नो लॉस पे, अ, न-, निफ्टी से निकल जाओ। वैसे भी निफ्टी में पोजीशन आपने कमाने के लिए थोड़ा लिया था, निफ्टी में आपने पोजीशन लिया था पोर्टफोलियो को बचाने के लिए, तो बच गई ना पोर्टफोलियो, नीचे नहीं गया तो ठीक है बच गए। और मान लीजिए अगर नीचे चला जाता, नीचे तो वहां से एग्जिट कर जाइए। याद रखिए हेजिंग करना है रिस्क के टाइम पे, अब रिस्क खत्म हो गई, 17,000 के ऊपर चली गई मार्केट, तो अब रेसिस्टेंस क्रॉस कर गया एक महीने बाद, तो ठीक है आप वहां पे क्या करिए एग्जिट कर जाइए। और निफ्टी फ्यूचर में लेने का फायदा क्या होता है, 3 महीने तक का आपको पोजीशन मिल जाएगा, तो 3 महीने तक का पोजीशन लेके आगे बढ़ सकते हो। मान लीजिए नीचे आ गया 15,000 पे आ गए, तो उस टाइम तक तो आपके पोर्टफोलियो की हालत तो बेकार हो चुकी होगी। आप बताओ पार्ट हो सकता है 4-5 लाख की लॉस हो चुकी होगी, तो कोई बात नहीं, उस टाइम पे आपका निफ्टी फ्यूचर जो होगा ना 4-5% का, 4-5 लाख का प्रॉफिट दे रहा होगा। आपको लग रहा है कि हाँ अब ये बॉटम बन रही है, अब 15,000 से नीचे नहीं जाएगी, वो लोग कैसे पता चलेगा, वो तो फॉरकास्ट करने का अलग तरीका होगा, वो हम इस पर यहाँ बहस नहीं कर रहे, ठीक है। आपको लग रहा है कि हाँ अब ठीक है, अब यहाँ से तो मार्केट बाउंस हो जाएगी, तो फिर ठीक है आप क्या करिए निफ्टी से एग्जिट कर जाइए। निफ्टी से एग्जिट करोगे तो वो जो पोर्टफोलियो का लॉस था वो निफ्टी ने आपको बचा दिया, आप निफ्टी से एग्जिट कर जाइए, ठीक है। अब वो आपका लॉस कंपनसेट हो गई। अब क्या हो गया, आपका सिर्फ पोजीशन, स्टॉक होल्ड करके बैठे हो, अब मार्केट ऊपर होने लग जाएगा, अब स्टॉक में फिर से आपका प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा वहाँ से, ठीक है। तो ये तो था आपका पोर्टफोलियो को हेज करना। ये थोड़ा सा हाई लेवल की बात होती है। ये बड़े लोग जो होते हैं ये सब ऐसे हेज करते हैं, बड़े इन्वेस्टर्स वगैरह जो होते हैं जिसका बड़ा बड़ा जैसे जो दूसरे का फंड मैनेज करते हैं, D I I, F I I, mutual fund वगैरह, ये सब इतने बड़े लोगों के ये सब काम करते हैं, ठीक है। ये निफ्टी से हेज करने वाले काम तो मैंने खास करके उनके लिए बताया जो बड़े बड़े पोर्टफोलियो मैनेज करते हो, एक डेढ़ लाख दो लाख पोर्टफोलियो मैनेज करते हो, उसको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो वापस आते हैं, ये थोड़ा सा टेक्निकल होता है, ये नॉर्मली लोग नहीं कर पाता है, इसीलिए हमने इस पर बहस कर दिया था। वापस आते हैं, ओवरनाइट पोजीशन फ्यूचर का बहुत सिंपल है, कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। स्विंग ट्रेड छः सात दिन के लिए जो ट्रेड लेता है उसको बोलते हैं पोजिशनल ट्रेड, एक महीने पंद्रह दिन इस तरीके का लेते हैं। ओवरनाइट पोजीशन आज लिया कल हम एग्जिट कर जाएंगे, ओवरनाइट पोजीशन यानी कि फ्यूचर में आपका तीनों हो सकता है, उन्हीं को हेज करने की ज़रूरत है, क्योंकि जैसे ही रात आई रिस्क बढ़ गई। रात में किस दिन कौन सी अनाउंसमेंट आ जाएगी, कंपनी का अनाउंसमेंट आएगा, इकोनॉमी का अनाउंसमेंट आ जाएगा, हमारे को कुछ नहीं पता है। तो इसीलिए हेजिंग की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि वहाँ स्टॉप लॉस आपका यूज नहीं हो पाएगा। तो सिंपल सी काम क्या करना है बताओ, <clears throat> हमेशा याद रखेंगे, एक पॉजिटिव लेते हो पच्चीस परसेंट फंड का, तो एक डाउन लेंगे पच्चीस परसेंट फंड का, दो स्टॉक लेना है तो पचास परसेंट फंड होना चाहिए, पचास परसेंट आइडल आपके अकाउंट में पड़े होना चाहिए, ठीक है। अगर आप चार लेते हो तो दो अपसाइड होना चाहिए, दो डाउन साइड होना चाहिए। और कभी लगता है कि नहीं आज तो निफ्टी में बिल्कुल ही कोई रिस्क मुझे नज़र ही नहीं आ रहा है, मैं तो कहता हूँ देखो ओवरनाइट पोजीशन कभी भी लेना है, वन साइडेड पोजीशन लेके चलो ही मत, क्योंकि किसी ने कुछ नहीं देखा है, कोई अनहोनी ऐसा हो गया अगर तो अनहोनी में आप बच ही नहीं पाएगे। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था डीमोनेटाइजेशन का, अगर जिसको मैं बोला जानने वाले का, अगर वो मेरे जानने वाले दोनों अगर पोजीशन लिया होता, दोनों पोजीशन अगर लिया होता तो बच गए होते, क्योंकि उस दिन एक ही स्टॉक में गवाया था बजाज फिनांस में, क्योंकि बहुत भरोसा था बजाज फिनांस पे, बहुत बड़ा क्वांटिटी का अपसाइड पोजीशन था, ठीक है। एकदम से माइनस गए, आठ नौ परसेंट माइनस होते ही आपके मार्जिन खत्म होने लग जाएंगे। ब्रोकर ने क्या करा, आपको एग्जिट करा दिया। अगर ध्यान से रखिए उस दिन अगर मान लीजिए आपका पोजीशन जितना था उसका फिफ्टी परसेंट पोजीशन कोई एक ऐसे स्टॉक ढूंढे होते जो डाउन निगेटिव मोमेंटम वाले चलता है, क्योंकि फ्यूचर में आप दोनों पोजीशन लेके चल सकते हो, पॉजिटिव भी निगेटिव भी। अगर निगेटिव वाले भी पोजीशन होता तो याद रखना वो सिस्टमेटिक रिस्क था। सिस्टमेटिक रिस्क तो अपने आप डाइवर्सिफाई हो जाता। बोलोगे कैसे, क्योंकि जब डिमोनेटाइजेशन का न्यूज आया तो ऐसा कोई स्टॉक ही नहीं था जो पॉजिटिव दिखता आपको, ऑलमोस्ट निगेटिव दिखता आपको, ठीक है। तो आप मुझे बताइए, एक ने आपको बहुत बड़ा नुकसान कराया तो दूसरे जो डाउन साइड वाले पोजीशन होता वो प्रॉफिट करता, और वो प्रॉफिट से आपका क्या हो जाता, कंपनसेट हो जाता। तो मेरा जो अपना ट्रेड होता है नॉर्मली ओवरनाइट पोजीशन जो होता है, ठीक है, वो मेरा दोनों होता है, प्लस भी होते हैं माइनस भी होते हैं। तो मैं आपको हेज करने के लिए बोलता हूँ, कोई अगर फ्यूचर में ट्रेड करते हो तो एक प्लस लीजिए माइनस लीजिए। अब क्या होता है ध्यान से देखिए, अब दिक्कत यहाँ क्या होता है, क्या सेम अंडरलाइन का प्लस माइनस दोनों करें?
या डिफरेंट अंडरलाइन का प्लस माइनस करें, ये बहुत ही पेचीदा क्वेश्चन होता है, ठीक है। ये इसका आंसर ढूंढने के लिए आप लोगों को एक्सपर्ट बनने पड़ेंगे, एक्सपर्टीज लाने पड़ेंगे, ठीक है। जो मेरा अपना एक्सपर्टीज ये है कि सेम स्टॉक का प्लस माइनस करने से आपका जो रिस्क क्या कहते हैं, प्रॉफिट जो होते हैं ना बहुत कम हो जाता है। इसीलिए मेरा मानना होता है कि देखो, हमने अगर मान लीजिए एक स्टॉक वन को प्लस किया तो कोई ऐसा निगेटिव स्टॉक वाले होंगे उसको माइनस कर देंगे, मान लीजिए एक प्लस और किया तो एक माइनस कर देंगे। अब सिस्टमेटिक रिस्क तो हमारा ऐसे भी डाइवर्सिफाई हो गया, अनसिस्टमेटिक भी डाइवर्सिफाई हो गया, दोनों डाइवर्सिफाई हो गए। बोलोगे कैसे? देखो एक का बुरा न्यूज आया, बाकी तीन ने तो हमें बचाया, ठीक है, तो डाइवर्सिफिकेशन तो वैसे अनसिस्टमेटिक रिस्क से बच गए। अब क्या होता है कि मान लीजिए सिस्टमेटिक फैक्टर आता है, डिमोनेटाइजेशन जैसे कोई एक और फैक्टर आता है, तो उस केस में अगर मार्केट क्रैश करता है अगर बहुत ज़्यादा, तो याद रखना ये दो ऐसा नहीं होगा कि मार्केट क्रैश करेगा तो मेरे निगेटिव पोजीशन वाले जो है वो कमाई नहीं देगा, ठीक है। हाँ, अगर नहीं दे रहा है इसका मतलब आपने बहुत ही बेकार स्टॉक को आपने सिलेक्शन किया है, ठीक है। तो इसीलिए तो बोला है स्टॉक सिलेक्शन में आपको पहले क्या करना होगा, टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। अगर आपका सही एनालिसिस था और मार्केट अगर दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट अगर निफ्टी अगर डाउन जाए और ये स्टॉक नीचे ना जाए, ये बहुत ही रेयर होगी, अनसिस्टमेटिक फैक्टर की वजह से ही हो सकता है, अदरवाइज ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इससे हम लोग क्या करेंगे, बच जाएंगे, ठीक है। तो मेरा अपना मानना रहता है कि फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, चार ट्रेड लीजिए, ठीक है। अगर दो ले रहे हो तो फिफ्टी परसेंट फंड लगाइए, चार ले रहे हो तो आप हंड्रेड परसेंट लगा सकते हो, दो प्लस दो माइनस आपका हेजिंग हो गई। अब आइए ऑप्शन राइटिंग की बात करें। देखो राइटिंग वाले तो नॉर्मली राइटिंग वाले के लिए क्या होता है, मार्जिन तो जाता ही है, writing just comparable to future हो जाता है, writing just comparable to future हो जाता है, एग्जैक्टली वही सेम काम कर सकते हो जो अभी मैंने बोला है, ठीक है। राइटिंग वाले को भी यही काम करना चाहिए, लेकिन राइटिंग वाले कभी-कभी क्या करते हैं, मैं अभी तक नॉर्मली जो देखता हूँ, जो नॉर्मली मार्केट में करते हैं, ठीक है, किसी को लगता है मार्केट ऊपर जाने वाले क्या करेगा, पुट राइट करेगा, ठीक है जी, पुट राइट करेगा और जाके और सेम चीज़ों का पुट बाई भी कर लेगा। मान लीजिए ये निफ्टी में ट्रेड कर रहा है या बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहा है या निफ्टी बैंक में, तो क्या करेगा, निफ्टी बैंक का ही पुट राइट करेगा और निफ्टी बैंक का ही पुट बाई कर लेगा। ये अभी एट दी मनी के आसपास बाई करेगा और नीचे वाले पुट बाई कर लेंगे। जैसे क्या होता है, देखिए मान लीजिए अभी मार्केट मान लीजिए सत्रह हज़ार सॉरी सिक्सटीन थाउजेंड सिक्सटीन थाउजेंड क्या कहते हैं अभी थ्री हंड्रेड पे मार्केट मान लीजिए चल रहा है, तो क्या करेगा सिक्सटीन थाउजेंड, उनको लगता है कि सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर ही रहेगा, सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर ही रहेगा, तो सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड या सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड वाले राइटिंग क्या करेगा, पुट को क्या करेगा, जाके वो राइट कर देगा कि अब तो मार्केट इसके नीचे नहीं आएगा। और अगर गलती से आ गए तो क्या करेंगे, हो जाएगा और सिक्सटीन थाउजेंड वाले या हो सकता है उससे नीचे वाले पुट क्या कर लेगा पता है, वो बाई कर लेगा।
मुझे नहीं समझ आता ये कौन सी तरीके का ट्रेड है, ठीक है। अगर किसी को लगता है कि ये ट्रेड क्या कहता है तो आइएगा मैं थोड़ा सा आपको आ, दिखाता हूँ। ऐसे कर सकते हैं हम लोग। देखिए इस तरीके का कुछ एनालिसिस करना है आपको, तो एक तो सेंसिबल है ऑप्शन ट्रेडिंग का एनालिसिस अगर करना है स्ट्रेटेजी वाइज, क्योंकि क्या होता है देखो सबसे ज़्यादा टेक्निकल ट्रेडिंग जो होता है ऑप्शन होता है। एक तो मैं देखता हूँ आधा अधूरा नॉलेज वाले को तो ऑप्शन में ट्रेड करना ही नहीं चाहिए, पहले पेपर ट्रेड कर लो, बहुत ज़्यादा नॉलेज गेन कर लो, उसके प्रीमियम का मूवमेंट को समझ जाओ, टाइम डीके कितना होता है, टाइम वैल्यू कितना अभी चल रहा है, हमारा प्रीमियम कैसे मूव करता है, एक्सपायरी के आसपास प्रीमियम कैसे डाउन होता है, एक्सपायरी के कितने दिन में प्रीमियम कितना है। मतलब जो कुछ लोग तो कहते हैं कि सर हम तो ग्रीक समझेंगे, डेल्टा थीटा वेगा ये सब समझेंगे तभी समझ पाएंगे। अरे कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है, वो कोई ज़रूरी नहीं ग्रीक के वैल्यू को देख के हम समझेंगे। आप याद रखिए आप एक्सपर्ट तब हो जब किसी ऑप्शन का स्ट्राइक प्राइस, मार्केट प्राइस, इन दोनों को देख के आप फॉरकास्ट करोगे उसका डेल्टा कितना होगा, आप फॉरकास्ट करोगे उसका वेगा कितना होगा, तब जाके आप एक्सपर्ट हुए। हम जाएंगे सॉफ्टवेयर में डालेंगे और सॉफ्टवेयर में डालने के बाद हमें पता चलेगा अच्छा इसका डेल्टा तो पॉइंट फाइव है, अच्छा इसका मूवमेंट तो फिफ्टी परसेंट होगी, इसका मतलब आप एक्सपर्ट नहीं हो। समझ में आ गई बात? आपको पहले से पता होना चाहिए कि किसका डेल्टा कितना होता है। अच्छा डीप इन दी मनी होगा तो उसका डेल्टा हमारा पहले से ही वन मिलेगा। अब कुछ लोग ऐसे होंगे जो बोलेंगे सर ये कौन सी चाइनीज बोलने लग गए, डेल्टा वेगा कहाँ से लेके आ गए। मैंने आज तक बोला नहीं अपने वीडियो में कभी भी, और ना तो मैं बोलने की ज़रूरत समझता हूँ। अगर आप एक्सपर्ट हो तो आप पहले ही बोल दोगे कि सबसे ज़्यादा, जैसे एट दी मनी ऑप्शन का जो प्रीमियम होता है सबसे ज़्यादा होता है, एट दी मनी ऑप्शन की प्रीमियम में टाइम वैल्यू सबसे ज़्यादा होता है, टाइम वैल्यू, और टाइम वैल्यू जहाँ पे ज़्यादा होगा उसका डेल्टा आपका पॉइंट फाइव के आसपास उतना होगा मिलेगा। तो वो क्या होता है, एट दी मनी कितना, आउट ऑफ दी मनी कितना, इन दी मनी है, इन सारे चीज़ों को जब एनालाइज करोगे तो जाके अपने आप समझ आ जाएगा। चलो वापस आते हैं, हम लोग अभी बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे कुछ, हाँ एक सेंसिबुल है जहाँ पे आपको ऑप्शन का स्ट्रैटेजी बिल्डर मिल जाएंगे, लेकिन सेंसिबुल पेमेंट करने के बाद मिलेंगे। एक ऑप्शन ऑप्स्ट्रा ऑप्शन है, वहाँ पे भी आपको मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपको बस लॉगिन करना है, क्या कहते हैं, अपने मेल आईडी से लॉगिन करोगे काम हो जाएगा, ठीक है। करने के बाद आप क्या कीजिए, पोर्टफोलियो यहाँ पे ऑप्स ऑप्स स्ट्रैटेजी बिल्डर पे जाओ, यहाँ से आपको काम बन जाएगी, ठीक है। यहाँ पे गए लॉगिन करोगे, किसी भी मेल आईडी से कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। कुछ स्ट्रैटेजी ऐसे आपको एनालिसिस के लिए आपको फ्री है। जैसे मान लीजिए अभी हमने क्या बोला कि अच्छा निफ्टी सत्रह हज़ार तीन सौ चौदह सोलह सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड पे है, तो कुछ लोगों को क्या लगता है कि अच्छा जी सिक्स, यहाँ पे चले जाओ, ऑप्शन चेन पे चले जाओ, ज़्यादा बेटर रहेगी, ठीक है। उसमें आपको स्ट्राइक प्राइस वगैरह खुद डालने की जरूरत नहीं, मार्केट्स के बेसिस पे आपको आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दिख रहा होगा। हम गए, हमें लगता है कि अच्छा जी पुट मार्केट तो ऊपर ही जाने वाला है, तो हम क्या करते हैं, आ, कितने वाले, हाँ सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड वाले पुट जो है ना उसको राइटिंग करते हैं, ठीक है। ये रहा पुट का प्रीमियम वन थर्टी नाइन चल रहा है अभी, हमने बोला कि चलो जी राइटिंग कर दिया, ठीक है। राइटिंग हमने कर दिया, हम कहते हैं हाँ जी ऐड कर दीजिए, पोजीशन ऐड हो गई, ठीक है।
अब वो क्या करेगा, 16,000 वाले जाके या कुछ क्या कहते हैं 16,100 वाले कॉल भी बाई कर लेगा, ठीक है। चलो कोई नहीं, आप 16,000 वाले बाई करना चाहते हो, चलो इसको बाई कर लो। इस तरीके के मैक्सिमम लोगों को मैं देखता हूँ कि स्ट्रेटजी बनाते रहते हैं, राइटिंग करने वाले सब। देखते हैं क्या होता है, इसका मतलब आपको अभी समझ आ जाएगी। मैंने इसको ऐसे कर दिया, बंद कर दिया। अब देखिए यहाँ पे ये जो स्ट्रेटजी है, इस स्ट्रेटजी के अंदर आपका मैक्सिमम प्रॉफिट जो होगी 4000 की और मैक्सिमम लॉस होगी 10000 की। कौन सी हेजिंग कर रहे हैं हम बताओ? हेजिंग करने का मतलब क्या था आपका, सोच के देखो कि हम मैक्सिमम लॉस 10,000 कर सकते हैं और मैक्सिमम प्रॉफिट हमारा कितना होगा, 4000 से ज़्यादा की प्रॉफिट हो ही नहीं सकती अगर मार्केट मेरे फेवर में रहा तो, और मार्केट अगर मेरे अगेंस्ट चला गया तो, तो मैं 10,000 तक का लॉस कर सकता हूँ। मेरे समझ से पर बाहर है ये, इस तरीके का हेजिंग मेरे समझ से बाहर है, फिर भी कुछ लोग करते हैं तो आप करिए, ठीक है। देखो कोई ज़रूरी नहीं है मेरे ओपिनियन और आपके ओपिनियन क्या होगा, मैच होगा। समझ में आ गई बात? नहीं मैच होता है तो ठीक है, कोई बात नहीं, मेरे ओपिनियन मेरे पास रख दीजिए, मुझे नहीं समझ आता है। उससे ज़्यादा बेटर है कि आपको लगता है मार्केट ऊपर जाने वाला है तो बुलिश कॉल स्प्रेड ले लीजिए। बुलिश कॉल स्प्रेड क्या करेगा, वो भी हेज स्ट्रेटजी है। देखिए जैसे ही आप ऑप्शन के अंदर जाओगे ना, ऑप्शन के अंदर जैसे ही आप जाते हो, ऑप्शन के अंदर यानी कि ये दोनों केस में ध्यान से सुनेंगे, इस दोनों केस में हेजिंग करने के लिए, इस दोनों केस में हेजिंग करने के लिए आपके पास एक और एक चॉइस है, स्ट्रेटजी बना के जाइए। आपको दोनों पोजीशन लेना है, अप भी लेना है, डाउन भी लेना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा सोच के देखो। आपको दोनों पोजीशन अगर लेना है, अप भी लेना है, डाउन भी लेना है, तो आपको एक स्ट्रेटजी बना के चलने पड़ेंगे। अगर सेम अंडरलाइंग में लेते हो तो, और या तो जो मैंने बोला उसको ऑप्ट कर लीजिए, डिफरेंट अंडरलाइंग ले लीजिए, डाइवर्सिफाई हो गया, डाइवर्सिफिकेशन के केस में काम बन गया। लेकिन याद रखना इस तरीके का स्ट्रेटजी जो होता है वो नॉर्मली निफ्टी बैंक निफ्टी में ही बना के चलना, बाकी सब में इस तरीके का स्ट्रेटजी आप बनाने जाओगे लिक्विडिटी की प्रॉब्लम आ जाएँगी। मैंने पहले ही बोल रखा है 50 स्टॉक का ही चॉइस मिलेगा आपको ऑप्शन के अंदर, तो उससे ज़्यादा बेटर है इस तरीके का अगर हेज स्ट्रेटजी लेके चलना चाहते हो ज़्यादा बेटर है किस में ले लीजिए, निफ्टी और निफ्टी बैंक में लीजिए, क्योंकि वहाँ लिक्विडिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, मैंने कुछ बोला था कि मुझे ये त-, इस तरीके का स्ट्रैटेजी समझ नहीं आता है, ठीक है, जो कुछ लोग करते हैं आपको समझ आता है तो अच्छी बात है, करिए, ठीक है, मुझे नहीं समझ आता, ठीक है, मैं नहीं करता। हाँ, उससे ज़्यादा बेटर क्या होता है, आप क्या करिए, बुलिश कॉल मार्केट, अब व्यूज़ तो है ना मार्केट में कि ऊपर जाएगी, देखो बिना व्यू का मार्केट में पैसे नहीं बना सकते। आप सोचते हो मुझे तो पता ही नहीं मार्केट किधर जाएगी तब भी पैसे बनाएंगे, धोखे में मत जियो, आपको कुछ नहीं पता ना तो मार्केट में पैसे नहीं बना सकते, कुछ ना कुछ पता होना चाहिए। बोलो क्या पता होना चाहिए? आपके पास तीन चीज़ें मार्केट में, या तो मार्केट ऊपर जाएगी, या मार्केट नीचे जाएगी, या मार्केट रेंज में रहेगी। इस तीनों में से कुछ ना कुछ फॉरकास्ट करना पड़ेगा मार्केट बनाने के लिए। रेंज में रहेगी ये सोचते हो तब भी पैसे बना सकते हो, ऊपर जाएगी तब भी पैसे बना सकते हो, नीचे जाएगी तब भी पैसे बना सकते हो, ठीक है। और आपने जो सोचा उसके एडवर्स हो गए तो आपका नुकसान होगा, ठीक है। वापस आते हैं हम लोग। अच्छा, मैंने बोला था कि अच्छा जी हाँ, मार्केट ऊपर जाने का व्यूज ले रहे थे आप, इस तरीके का कॉल राइटिंग करके आप कॉल बाई करके आप अपने आप को हेज करते हो, ठीक है। तो मेरे इस पल्ले नहीं पड़ा, इससे ज़्यादा बेटर है आप क्या कीजिए, बुलिश कॉल स्प्रेड कीजिए। बुलिश कॉल स्प्रेड में क्या होता है कि जब मार्केट ऊपर जाने वाला होता है तो ऊपर के स्ट्राइक प्राइस वाले का कॉल को राइट कीजिए, ठीक है, नीचे के स्ट्राइक प्राइस वाले कॉल को क्या कीजिए, बाई कीजिए। उस केस में आपका जो पॉसिबिलिटी होती है प्रॉफिट की वो थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे रिसेट कर देता हूँ। दूसरा स्ट्रैटेजी बना के देखते हैं बुलिश कॉल स्प्रेड वाले, इधर बना के देखते हैं। आइए देखिए इसमें तो आपको यहाँ पे प्री डिफाइंड स्ट्रैटेजी वगैरह भी कुछ आपको दिख रहा होगा, ठीक है जी। प्री डिफाइंड कुछ स्ट्रेटजी भी आपको दिख रहा होगा, जैसे यहाँ पे स्प्रेड लिखा हुआ है, स्प्रेड पे जाएंगे तो देखिए bullish call spread, put call spread. तो अभी हमारा व्यूज़ क्या है, मार्केट ऊपर जाने वाला है। तो हमने क्या किया, ये भी जो रिसेंट एक्सपायरी है उसी को हमने सेलेक्ट कर लिया, जो हमारा कल एक्सपायरी होने वाला है उसी को हमने सेलेक्ट करते हैं और इसको हमने बाई कर दिया, ठीक है। ये प्री डिफाइंड जो दे रखा था उसी को हमने यूज़ करा है। तो देखते हैं क्या होता है इसमें। याद रखना आपका व्यूज़ कुछ ना कुछ तो होना चाहिए, तो हमने सोचा कि ऊपर जाने वाला है, ठीक है। तो आप देखिए क्या होता है, हायर स्ट्राइक प्राइस को राइट करना है। देखो हायर स्ट्राइक प्राइस कितना है, देखिए 16,400 का कॉल को हमने राइट किया, लोअर स्ट्राइक प्राइस वाले कॉल को हमने बाई करना है, 16,300 कॉल को हमने प्लस किया एक लॉट, तो हम कह सकते हैं इतने पे। आप देखिए यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो आपका मैक्सिमम लॉस जो है वन लॉट पे 1700 का जा सकता है, मैक्सिमम प्रॉफिट आपका 3200 का जाएगा। यहाँ पे जो आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है आपका वन इस टू टू का अप्रॉक्सीमेटली दिख रहा होगा यहाँ पे। बट हाँ, प्रोबेबिलिटी ऑफ जो प्रॉफिट है वो आपका क्या होता है, थोड़ा सा कम होता है इस केस में। आप जैसे जैसे प्रॉफिट बढ़ाने की कोशिश, सॉरी प्रोबेबिलिटी बढ़ाने की कोशिश करोगे उस केस में क्या होगा आपका, आ, क्या कहते हैं, थोड़ा सा जो वन इस टू टू का रेशियो वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। वैसे ये टू डेज़ का एक्सपायरी है, आप एक काम कर सकते हो, आप थोड़ा सा दूर का एक्सपायरी लीजिए तो आपको थोड़ा सा और ज़्यादा समझ आएगा। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं नहीं जी नेक्स्ट वीक का, यानी कि हम अप्रॉक्सीमेटली वन वीक का एक्सपायरी रख के देखते हैं और देन हम यहाँ पे जो प्री डिफाइंड हो दे रखा है उसी के स्ट्राइक प्राइस को अगर हमने सेलेक्ट करें तो देखिए यहाँ पे अभी भी यहाँ पे वन इस टू सिक्स का रेशियो है, थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी आपका विनिंग रेशियो क्या हुआ है यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। वैसे ये जो प्रोबेबिलिटी देख रहे हैं इस पर ज़्यादा भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये क्या करते हैं स्टैटिस्टिकल डेटा को यूज़ करके अपने तरीके से फॉरकास्ट करके देता है, ठीक है। एक चीज़ हमेशा याद रखेंगे, तो ये जो प्रोबेबिलिटी इस पे आंख बंद करके भरोसा नहीं करना है, आपको अपने व्यूज़ के बेसिस पे ही कोई भी स्ट्रेटजी आपको बनाना है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो अभी हम स्ट्रेटजी बना रहे हैं कि एक कॉल ऑप्शन को राइट करना है, एक कॉल ऑप्शन को बाई करना है, तो उस तरीके का स्ट्रेटजी जो ये बुलिश मार्केट में जाएगा। किसी को लगता है नहीं मेरा तो बियरिश व्यूज है, तो बियरिश व्यूज है तो आप क्या करोगे, फिर आप स्प्रेड जो बनाओगे डाउन वाले स्प्रेड बनाइए, कौन सी वाले, पुट वाले स्प्रेड बनाओ आप, पुट स्प्रेड। अब ये सब चीज़ जो है आप खुद ट्राई करते रहोगे तो ज़्यादा बेटर है, आपको आइडिया लगता रहेगा। हमने यहाँ पे भी यूज किया तो ये देखिए ये कह रहा है कि 44% का आपका विनिंग रेशियो है, यहाँ पे भी आपका वन इज टू सिक्स का जो है रेशियो है, तो ये परफेक्ट हेज है। इसमें आपका 2800 से ज़्यादा का लॉस नहीं हो सकता, इसमें आपका 4000 से ज़्यादा का प्रॉफिट नहीं हो सकता। तो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन है, आप लोग ये ट्राई कर सकते हो। हमने कभी पास्ट में जो एक बार बटरफ्लाई स्ट्रैटेजी पे जो बड़ा बड़ा सा वीडियो दो डाला था हमने, आप उस चीज़ों को भी चेक कर सकते हो, वो भी परफेक्ट हेज स्ट्रैटेजी है। यहाँ ऑप्शन चेन पे जाएंगे, ऑप्शन चेन पे आपका सारा का सारा लिस्ट आ जाएगा, या आप खुद भी अपने आप स्ट्राइक प्राइस भी सिलेक्ट कर सकते हो। हम कहते हैं अच्छा जी कल वाले का बताना, कल दो, दो दिन के लिए तो हम फॉरकास्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। हम कहते हैं अच्छा जी मार्केट तो ये जो होगा ना six thousand, sixteen thousand four hundred और सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के बीच में रहेगी, तो ठीक है बीच में रहेगी तो थ्री हंड्रेड वाले को राइट करना है दो क्वान्टिटी आपको, सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड वाले को हमें राइट करना है दो क्वान्टिटी, ठीक है जी। और सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड वाले को हमें बाई करना है एक क्वांटिटी, और हमें सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड वाले को बाई करना है एक लॉट, ठीक है। इसको हम लोग जाके चेक करते हैं कि क्या पॉसिबिलिटी बनता है। ये देखिए यहाँ पे रेशियो अगर चेक करते हो तो one is to two point six का है, यानी कि थर्टीन हंड्रेड से ज़्यादा का लॉस नहीं हो सकता। यहाँ पे आपको थर्टी फाइव हंड्रेड की क्या है इसमें मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकती है, इससे ज़्यादा का प्रॉफिट नहीं हो सकता है। ये कब की है? कल तक। कल तक मार्केट अगर किस बीच में रेंज एक्सपायर हो जाए टू हंड्रेड और फोर हंड्रेड के बीच में, आप अगर चेक करोगे तो टू हंड्रेड ट्वेंटी एट से ऊपर एक्सपायर होना चाहिए, थ्री हंड्रेड सेवेंटी टू से नीचे होना चाहिए, और मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो एक्सपायरी होगी इसी दोनों के बीच में होना भी चाहिए। आप अगर देखोगे तो बार बार sixty thirteen thousand two hundred को टेस्ट करके ऊपर जा रहा है और थ्री हंड्रेड फिफ्टी के आसपास से नीचे आ रहा है, तो लग रहा है कि कल तक भी एक्सपायरी ऐसे हो जाए, तो आप इस तरीके का स्ट्रैटेजी भी चेक कर सकते हैं। एक और भी बात है, जब भी आप इस तरीके का ये सेंसिबल हो गया, जैसे आप कुछ लोग यही सेम चीज़ जो होते हैं ना सेंसिबल पे भी ट्राई कर सकते हो। ये है पेड सॉफ्ट पेड है, आपको वैसे सेवन डेज़ का फ्री ट्रायल देता है, तो सेवन डेज़ का फ्री ट्रायल चेक करके देख सकते हो कि किस तरीके का सिचुएशन होता है, क्या आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है। अदरवाइज आपका प्लान वगैरह भी होता है, आप चेक कर सकते हो। वैसे ऑप्शन स्ट्रेटेजी सॉरी ऑप्शन ऑप्शन देख रहे हो, इसमें भी आपका जो हायर लेवल की कुछ स्ट्रेटजी वगैरह बिल्डअप करने हैं तो उस केस में आपको क्या करेगा, ये ये भी पेमेंट के बेसिस पे ही आपको देंगे, ठीक है। हाँ, ये जो आप स्ट्रेटजी वगैरह चेक करते हो ये कभी भी इलिक्विड स्टॉक में चेक मत करना, नहीं तो बहुत ही गलत रिजल्ट देगा। यहाँ पे दिखाएगा कि मैक्सिमम लॉस हमारा वन थाउजेंड का हो सकता है, मैक्सिमम प्रॉफिट हमारा फिफ्टी थाउजेंड का हो सकता है, ऐसा भी कुछ डेटा वगैरह दिखाना शुरू करेगा। प्रोबेबिलिटी भी अलग अलग तरीके का दिखाएगा। तो उसकी वो डेटा क्या होता है कि आपको पता है कि ऑप्शन कुछ जैसे वन सिक्सटी फाइव कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेड तो होता है, लेकिन वन सिक्सटी फाइव ट्रेड कॉन्ट्रैक्ट में जो ट्रेड होता है सारे के सारे जो स्टॉक का ऑप्शन है वो लिक्विड नहीं है, वहाँ बायर सेलर की कमी होता है। बायर बैठा होता है जितने प्राइस पे सेलर बैठा होता है पाँच रुपये ऊपर से। कभी-कभी क्या होता है कि ये टेन डेज फिफ्टीन डेज तक एक भी कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड नहीं होता है। और एनएससी में क्या होता है कि अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट, कोई मान लीजिए कॉल ऑप्शन था किसी एक स्ट्राइक प्राइस का, उसका ऑप्शन ट्रेड हुआ था क्या कहते हैं एक हफ्ते पहले, तो एक हफ्ते पहले जिस प्रीमियम पे ट्रेड हुआ होगा वो एल आज भी उसका रिकॉर्ड होता चलता जा रहा होगा एक्सचेंज के अंदर, ठीक है। तो वो जो पुराना एलटीपी है वो आज भी रिफ्लेक्ट करेगा। और जैसे ही यहाँ पे जाओगे स्ट्रैटेजी बिल्डअप करने के लिए, तो ये जो प्रीमियम पिक कर रहा है ना, वो प्रीमियम पिक करेगा सेवन डेज पहले वाले। तो जब आपका गलत प्रीमियम पिक करके अगर यहाँ पे एनालिसिस करके देगा तो वो एनालिसिस आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो इसीलिए कभी भी ये स्ट्रैटेजी बिल्डर कोई भी अगर सॉफ्टवेयर अगर आप यूज करो तो उसमें कोशिश करना निफ्टी बैंक निफ्टी में टेस्ट करो या ऐसा स्टॉक में टेस्ट करो जिसका जो ट्रेडिंग होता है वो डेली बेसिस पे होता है। Illiquid deep in the money option को सिलेक्ट मत करो, deep out of the money को भी सिलेक्ट मत करो, नहीं तो यहाँ का जो एनालिसिस होगा वो आपका जो होगा वो गलत हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ मैंने ओवरऑल सारे के सारे पहलुओं को कवर कर लिया है, ठीक है। अब इससे ज़्यादा आप खुद को भी एनालाइज करना पड़ेगा, जो मैंने बोलने की कोशिश किया था वो आप समझने की कोशिश करिए। जैसे हाँ जी, conclusion and my style of hedging, अब लास्ट में हम कंक्लूड कर देते हैं। देखो, बिना व्यू का तो मार्केट में कभी पैसे नहीं बना सकते हो। मतलब ये रहा कि आप अगर ये सोचते हो ऊपर जाएगा नीचे जाएगा मुझे नहीं पता चल रहा है, रेंज में रहेगा नहीं पता चल रहा है, तो आप पैसे नहीं बना सकते हो, भूल जाइए आप, ठीक है। और कॉल पुट में ट्रेड करने से पहले टाइम वैल्यू का मूवमेंट कैसा हो, प्रीमियम का मूवमेंट कैसे चलता है, उसके साथ टाइम वैल्यू डीके कैसे होता है, टाइम वैल्यू कैसे काम करता है, in the money out of the money में प्रीमियम मूवमेंट कैसे होता है, ये सब चीज़ जब तक आपको नहीं पता चलेगा, खास करके ग्रीक बोलते हैं उसको, लेकिन हम ग्रीक पे उतना ध्यान ना दें। ग्रीक का वैल्यू देख के अगर आप अपने आप को फाइंड आउट कर पा रहे हो, इसका मतलब आपका लॉजिक जो है उतना क्लियर नहीं है, ठीक है। अगर आप बिना ग्रीक का कैलकुलेशन देखे हुए, हाँ पोर्टफोलियो बनाएंगे तो ग्रीक वगैरह देखेंगे तो समझ आता है, उससे पहले अगर आप फॉरकास्ट कर लेते हो कि कितने का मूवमेंट होगा बिना ग्रीक कैलकुलेशन किए हो, तो आप ज़्यादा एक्सपर्ट बन चुके हैं, ठीक है। चलिए वापस आते हैं। यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वी हैव मस्ट हैव, बिना व्यू का आप कैलकुलेशन नहीं कर सकते। एग्जिट इमीडिएटली, हाँ मैंने क्या बोला है कि देखो मेरा स्टाइल जो है ट्रेडिंग में कि मैंने एक ट्रेड लिया, मुझे लगा कि निफ्टी जो होता है ऊपर जाने वाला है, मुझे लग रहा है यहाँ पे एक रेसिस्टेंस बनता है, यहाँ पे मैंने सेल किया, ठीक है, सेल किया। अब मेरा व्यू गलत हो जाता है, रेसिस्टेंस के जस्ट ऊपर जाता है। अब मुझे इतना पता है कि अभी मेरा छोटा लॉस हो सकता है, मेरा अब जो सिचुएशन था वो रॉन्ग हो चुका है। क्यों रॉन्ग हो गया? क्योंकि मैं जो सोच रहा था इस लेवल पे मेरा सेल करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये लेवल रेसिस्टेंस बनता था। अब मुझे पता है ये रेसिस्टेंस था, अब स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, वीक रेसिस्टेंस है। अब रेसिस्टेंस कैसे पता करते, सपोर्ट कैसे पता करते, उस पर हमने ऑलरेडी बहस करा हुआ है। मुझे पता है, मैंने यहाँ पे सेल किया था। अब जैसे ही इस रेसिस्टेंस को क्रॉस कर गया तो अब आपका व्यू तो गलत हो चुके हैं ना। याद रखिएगा, जब क्रॉस करेंगे उस टाइम आप छोटे लॉस में रहोगे, बहुत छोटे लॉस में, बहुत छोटे लॉस में हो। लेकिन एक ईगो की प्रॉब्लम आ जाती है। ईगो की प्रॉब्लम क्या आता है, नहीं हमने सोचा है नीचे जाएगा तो नीचे ही जाएगा, अरे खत्म करो ना, अब अब हो गया, आपने जो सोचा वो लेवल आप क्रॉस कर चुका है, अभी छोटा लॉस है, अभी निकल जाओ। आपको लगता है कि नहीं हम तो कमा के ही निकलेंगे, अरे कमाना है तो उसी फंड को कहीं और यूज करो ना। अब जब आपको लगा कि रेसिस्टेंस ब्रेक हो चुका है, ठीक है, तो आप या तो उसी में लॉन्ग लो, या आपको लग रहा है कि नहीं इसमें लॉन्ग मेरे को थोड़ा डाउट है, तो कोई दूसरा ऐसा स्टॉक ले लो ना जो आपको लगता है कि जिसमें कॉन्फिडेंस ज़्यादा है, वो पैसे भी तो आपका रिलीज हो गया ना। तो मेरा ये मानना है कि इमीडिएट एग्जिट कर जाओ, ठीक है, छोटे लॉस पे, या आप अपने आप को हेज कर लो। मतलब क्या हुआ, हेज तब करो जब आपकी व्यू गलत हुआ। मैंने अभी क्या बोला, हमेशा 100% टाइम हेज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हेजिंग का कॉस्ट आता है। हेज करोगे तो आपको नुकसान होगा। यानी कि सिंपल सी बात मैं क्या बोल रहा हूं, आपने एक व्यू बनाया कि मार्केट नीचे जाएगा, आपने बेचा बेचा, मैंने बोला कि आप क्या करिए यहाँ पे, आपको मैंने पहले ही बोला कि इंट्राडे में अगर पोजीशन है तो आपको हेज करने की जरूरत नहीं, स्टॉप लॉस लगाइए। जैसे ही आप गलत हुए, गलत कब हुए बताओ, जब रेसिस्टेंस ब्रेक किया। अब जब रेसिस्टेंस ब्रेक किया तो अब आप गलत हो चुके हो, या तो आप स्टॉप लॉस लॉस बुक करके निकालो, स्टॉप लॉस हिट कराओ, या अगर आपको लगता है नहीं स्टॉप लॉस हम नहीं लगाना चाहते तो अब आप हेज कर लो, अब काउंटर पोजीशन लीजिए आप। समझ में आ गया बात? तो हेजिंग कर लीजिए, ये मेरा अपना मानना है जो मैं कहता हूँ। या तो हेज कर लीजिए trade, once you see your views become wrong, आपको जैसे ही दिखा कि मेरा जो व्यूज था वो गलत हो गए, ठीक है। No need to hedge each and every trade, always both side trade मैं जैसे लेता हूँ। No trade before scheduled event, मैंने बोला है कि जैसे बहुत बार क्या होता है कि आपका अनशेड्यूल्ड इवेंट है, इवेंट है, जैसे कल मॉनेटरी पॉलिसी आना है, कल एक कोई अनाउंसमेंट आना है गवर्नमेंट के थ्रू, कल किसी कंपनी का क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला है, ये शेड्यूल्ड इवेंट है। इस इवेंट से पहले आप ट्रेड मत लो, और अगर ट्रेड लेते हो तो हेज करके लो, परफेक्ट हेज, कि कुछ भी हो जाए मेरा इससे ज़्यादा का लॉस नहीं हो सकता। जैसे स्ट्रैंगल में होता है, स्ट्रैंगल में कॉल भी खरीदते पुट भी खरीदते, मैक्सिमम लॉस इतने का है, इससे ज़्यादा का लॉस नहीं हो सकता। और इवेंट के बाद जो होते फ्लक्चुएशन बड़ा होता है, बड़ा फ्लक्चुएशन फिर प्रॉफिट हो जाएगा। मतलब इवेंट से पहले या तो कोई ट्रेड मत लो, या ट्रेड लेते हो ठीक है तो परफेक्ट हेज ट्रेड होना चाहिए, परफेक्ट हेज्ड होना चाहिए, मतलब इससे ज़्यादा का लॉस नहीं हो सकता, प्री डिफाइंड लॉस होना चाहिए, प्री डिफाइंड प्रॉफिट होना चाहिए। लेकिन याद रखना लॉस और रेशियो का, रिस्क एंड रिवॉर्ड का जो रेशियो होगा ना, आपका अगर लॉस एक रुपये करते हो तो दो रुपये से कम की अगर प्रॉफिट मिले ना तो कोई भी ट्रेड मत लो, सिंपल सी बात है, ठीक है। और मैं दिखाता हूँ कि अब मैं अब हो गया ऑलमोस्ट। मैंने पीछे कुछ, कुछ लोगों का मानना होता है कि सर चलो मेरा ट्रेड तो ऑलरेडी आप लोगों ने यूट्यूब पर उस पर देखा ही है, क्या कहते हैं टेलीग्राम चैनल पे जब मैंने जून में ट्रेड लिया था, आप देखे होंगे कि जैसे मुझे थोड़ा सा भी डाउट होता है तो मैं प्लस और माइनस दोनों ट्रेड ले लेता हूँ, ठीक है। चलो एक बार दिखा देता हूँ। आ, दो मैंने दो दिन का स्क्रीनशॉट ले रखा है जिस दिन मैंने प्लस और माइनस दोनों ट्रेड ले रखा था। ये देखो, ये कुछ सेवेंथ जून का ये स्क्रीनशॉट है, मैंने टेलीग्राम से ही उठाया है क्योंकि मेरे पास डेटा नहीं था। तो सेवेंथ जून ये मंडे था, तो मैंने जो ट्रेड लिया होगा ना फ्राइडे को लिया होगा, ठीक है। तो ये सेवेंथ जून है, तो संडे कौन सी दिन हुआ होगा सिक्स, सैटरडे कौन सी होगा फाइव, यानी कि फोर को मैंने फोर्थ जून को ट्रेड लिया होगा, जो कि मैं सेवेंथ जून को एग्जिट किया। देखते हैं फोर्थ जून को मैंने क्या ट्रेड लिया था। देखो फोर्थ जून को तीन बज के सत्ताईस मिनट, ये रहा तीन बज के थ्री ट्वेंटी सिक्स पे। मैंने दो ट्रेड लिया हुआ, इसी दोनों को बस देखना है, ग्रासिम को और रिलायंस को। ग्रासिम को मैंने बाई किया था, रिलायंस को मैंने सेल किया था। देखो मैंने बोला ना कि मैं दोनों ट्रेड लेता हूँ और कोई ज़रूरी नहीं, कुछ लोग बोले कि सर आपने तो दो ही ट्रेड लिया, आपने तो बोला चार लेना है। तो याद रखना मेरे पास अगर दस लाख होगा ना तो दो लाख मैंने इसमें लगा रखा होगा, दो लाख इसमें लगा रखा होगा, छः लाख मेरा अभी भी जो होगा ना वो आइडल पड़ा होगा। तो मैंने लिया ना रिस्क, तो मैंने ट्वेंटी फाइव परसेंट का ही लिया ना। एक स्टॉक में मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा का रिस्क नहीं लूँगा, एक स्टॉक में मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा का रिस्क नहीं लूँगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। बीस ट्वेंटी फाइव से नीचे हो जाए उससे ज़्यादा का रिस्क नहीं ले सकता मैं, ठीक है। वापस आइए, क्योंकि पैसे रहेगा तभी तो बाद में हम बचेंगे, अपने आप को बचा के काम करेंगे। आइए, तो ग्रासिम मैंने क्या करा बताइए, प्लस किया, और मैंने क्या किया रिलायंस को मैंने क्या किया जी, माइनस किया। ओके, देखते हैं क्यों किया होगा, मैं ग्राफ दिखा देता हूँ ऐसा क्यों लगा होगा। यह है फोर्थ ऑफ जून, देखा ना आपने फोर्थ जून को, देखो ये है फोर्थ जून का कैंडल, ध्यान से देखेंगे फोर्थ जून का कैंडल ये वाले है, दिख रहा है आपको। जैसे ही निफ्टी में रेट बनते हैं, ये निफ्टी का कैंडल है, ठीक है, ये निफ्टी है, ध्यान से रखेंगे, ये निफ्टी है। मुझे अब अब ये सब चीज़ों को तो देख नहीं सकते ना आप, ये तो उस टाइम पे था नहीं ना मेरे पास, ये तो बाद में बनी है ना, तो ये जो चीज़ उस टाइम पे हमारे पास था ही नहीं, उस पर हम लोग अभी क्या देखेंगे, सिंपल सी बात है, है ना। अब मेरे को अभी यहाँ पर डिसीजन लेना है, सोचो मैं क्या करूँगा। जैसे ही रेड कैंडल बना, मुझे लगा कि थोड़ा सा आज के रेट पे ना सेलर जो है ना स्ट्रांग हो रहा है, मुझे थोड़ा सा रिस्क लग रहा है, अब ऊपर जाएगी नहीं जाएगी, मुझे थोड़ा सा रिस्क लग रहा है। तो निफ्टी को मैंने देखा, निफ्टी मुझे थोड़ा डाउट दे रहा है, मैंने दो पोजीशन लिया। मुझे निफ्टी में तो कॉन्फिडेंस है ही नहीं कि ना प्लस की कॉन्फिडेंस है ना माइनस की कॉन्फिडेंस है, तो मैं निफ्टी में तो कुछ ले ही नहीं रहा। ट्रेड तो लेना है स्टॉक में, लेकिन निफ्टी तो देखूंगा क्योंकि मार्केट का बिहेवियर तो निफ्टी से ही पता चलेगा। निफ्टी को देखा, तब मैंने डिसाइड किया कि मुझे स्टॉक में ट्रेड लेना है। और मैं क्यों करूंगा, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा चॉइस हो, इसलिए मैं फ्यूचर में ट्रेड करता हूँ। ऑप्शन में ट्रेड नहीं करता क्योंकि मेरे पास चॉइस कम होता है और मेरे को मिलता नहीं है जिस तरीके का मेरा क्राइटेरिया क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करता है। ज़्यादा वेराइटीज होगी मेरे क्राइटेरिया को फुलफिल ज़्यादा लोग करेगा, समझ में आया। कम वेराइटीज रहेगी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होगा। इसीलिए मेरा फ्यूचर में ट्रेड लेने का रीज़न यही है क्योंकि लिक्विडिटी की प्रॉब्लम नहीं होती, सेकंड में हम एग्जिट कर जाते हैं, ठीक है, और हम जो सोचते हैं मार्केट में उस तरीके का व्यू मैच हो जाता है, इसीलिए मैं फ्यूचर में ही ट्रेड लेता हूँ, ठीक है। वापस आइए, तो उस केस में देखिए ये कुछ ट्रेड था, इससे पहले तो उस टाइम पे तो हमारे को ये सब तो कुछ पता ही नहीं था, तो ये सब चीज़ तो हम भूल ही जाएंगे, ठीक है, हमें इस सबसे तो मतलब ही नहीं ये कब क्या हुआ। मैं तो जिस दिन ट्रेड ले रहा हूँ मैं उस दिन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये क्या है बताइए, ये रिलायंस है। रिलायंस को मेरे को देखिए एक रेसिस्टेंस बन रही थी, ध्यान से देखो, एक ये डेली बेसिस के चार्ट होगी, एक रेसिस्टेंस बन रही थी, इस रेसिस्टेंस से वापस आया और देखो सेकेंड डे पे एक बड़ा सा कैंडल बनाया रेड, ठीक है जी। तो मुझे लगा कि हाँ जी ठीक है, रेड कैंडल बना रही है, इसका जो मोमेंटम है निगेटिव बन रहा है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, बेच सकते हैं। तो मैंने क्या किया, रिलायंस को बेच दिया। मैंने ग्रासिम को बाई किया था। चलिए ये है फोर्थ ऑफ जून, इससे पहले ये सब तो मुझे कुछ पता ही नहीं था, ये सब तो हम भूल ही जाते। ये देखिए एक रेसिस्टेंस था, इसको ब्रेक करके क्लोजिंग दिया है, ग्रीन कैंडल है, एक मोमेंटम पॉजिटिव बनता है। मैंने बोला चलो इसको बाई कर लेते, बीटीएसटी बाई कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, मैं अपने रूल के मुताबिक चलता हूँ, कोशिश करता हूँ कि जल्दी से जल्दी एग्जिट कर जाते हैं। अब उसके बाद नेक्स्ट डे क्या हुआ, नेक्स्ट जो हुआ होगा उसी के बेसिस पे हमने निकले होंगे।
गैप अप होता है इसका ग्रासिम का सिक्स थाउजेंड लेते हैं, लेकिन जो रिलायंस था वो ज़्यादा नीचे नहीं जा पाया जो हम जिस तरीके से सोचे थे। फ्लैट ओपनिंग होता है और मेरा जो रूल होता है फ्लैट ओपनिंग हो गया तो कॉस्ट है या जो भी है उस पर आप निकल जाइए। गैप डाउन हो गए तो थोड़ा सा आप वेट कर सकते हैं या पाँच मिनट वेट करते हैं। पिछले दिन की जो लो होती है अगर उसको ब्रेक करा तो हम वेट करते हैं, नहीं तो फिर उसके बाद हम एग्जिट कर जाते हैं, ठीक है। तो उसमें ज़्यादा कुछ नहीं मिला, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, हेज थे, हमने प्रॉफिट हमने दोनों में बुक करके निकला। अब देखो ध्यान से क्या होता है, मान लीजिए उसी रात नाइट को कुछ बहुत बुरा न्यूज आ जाता, मार्केट एकदम से निफ्टी हज़ार पॉइंट नीचे गैप डाउन होती है, पाँच सौ पॉइंट की गैप डाउन होती है, तो आपको पता ही है ऐसा तो होता नहीं कि रिलायंस जो होता है उस दिन ऊपर चला जाता है पाँच परसेंट, ठीक है। और अगर ऐसा होता है तो हम अभी यहाँ रूम से बाहर निकल सकते हैं, अभी हमारा एक्सीडेंट भी हो सकता है, ठीक है। उस अनहोनी के लिए हम नहीं सोच के बैठ सकते हैं, हम नॉर्मल सिचुएशन को ही हेज कर सकते हैं, अनहोनी को कोई कुछ नहीं कर सकता है, ठीक है। अगर अनहोनी की बात करें तो करोड़ों रुपया भी कमा लीजिए और करोड़ों रुपये कमा के अभी रोड पर बाहर जाइए। मान लीजिए राकेश झुनझुनवाला की बात करते हैं, गलत नहीं बोलते, सॉरी, ठीक है, वापस आते हैं, मैं अपनी ही बात कर सकता हूँ, मैं किसी और का कैसे बात कर सकता हूँ। मान लीजिए आपने बहुत कमा लिए पैसे, बहुत कमा लिए, बहुत कमा लिए, बहुत कमा लिए, बाहर गए और कुछ अनहोनी हो गए, क्या करेंगे पैसे का? तो वो अनहोनी के लिए नहीं सोच सकते, ठीक है, उसकी हम बात नहीं कर सकते। अगर मान लीजिए 500 पॉइंट की अगर निफ्टी डाउन जाती है तो निफ्टी नीचे, रिलायंस नीचे नहीं जाता, ऐसा नहीं पॉसिबल है। और मैं ग्रासिम की बात करूँ, चाहे कितना भी पॉजिटिव चार्ट क्यों ना था, ये अगर पाँच परसेंट गैप अप खुल जाए इसकी भी पॉसिबिलिटी नहीं बनता है, क्योंकि मैं अनहोनी की बात कर रहा हूँ। हेजिंग हमें अनहोनी से बचाने के लिए हम हेजिंग कर रहे हैं, ऐसे मजे लेने के लिए हेजिंग नहीं कर रहे। तो क्या होता है देखो, ये मेरा निगेटिव पोजीशन था, अगर 500 पॉइंट निगेटिव जाता तो इसमें तो कहीं ना कहीं मुझे प्रॉफिट होता ही होता। हाँ, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जितना प्रॉफिट होता उतना लॉस होता, दोनों मैच होता और दोनों मैच ही हो जाए तो फिर हम ट्रेड क्यों ले रहे हैं, सिंपल सी बात है। हम तो दोनों जितना प्रॉफिट हुआ उतना ही लॉस हुआ तो हम तो कंपनसेट होकर नेट अप हो गए, तो हमने फिर ट्रेड क्यों लिया बताओ? ट्रेड तो कहीं ना कहीं अर्निंग करने के लिए, कमाने के लिए तो लिया था ना। तो ठीक है, वो उस चीज़ों को हम नहीं देखते। हमने क्या बोला, एटलीस्ट हम मार्केट से बाहर तो नहीं निकलेंगे ना, सिंपल सी बात है। चलो वापस आते हैं, ये था एक दिन का ट्रेड। फिर दूसरा दिखाते हैं, दूसरा आप दूसरा दिन का भी एनालिसिस कर सकते हो आप लोग। ये दूसरा ट्रेड है हमारा ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को, इसका मतलब हमने बाईस का ट्रेड लिया था। बाईस को हमने तीन बज के तेईस मिनट पे टेलीग्राम पे ही हमने जिस दिन हम ट्रेड लेते थे उस दिन हमने लोगों को सजेस्ट किया था कि देखो, मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप ट्रेड लो ना लो, क्योंकि मेरा काम ये नहीं है कि आपको मैं बोलूं कि आप ट्रेड करो। मेरा काम, मैं एक टीचर हूं, मेरा पढ़ाने का काम होता है। मैं आपको बता सकता हूं कहाँ गड्ढा है, कहाँ दलदल है, कहाँ आप गिर सकते हो, उससे बचाना मेरा काम है। अल्टीमेटली मार्केट में आपको खुद एनालाइज करना है, खुद स्टॉक सिलेक्शन करना है। मैं कोई रिकमेंड नहीं करता, मैं कभी आज तक किसी को ये नहीं बताया कि आप बाई करो सेल करो, मैं रिकमेंडेशन देता ही नहीं, कोई एडवाइजरी सर्विसेज नहीं दे रहा मैं आपका।
ठीक है, सिंपल सी बात है। हाँ, मैं जो ट्रेड लूंगा, मैं अपना ट्रेड बताया तो मैं प्लान कर रहा हूँ, देखता हूँ, क्योंकि तीन बज के तेईस मिनट पर मैं देख रहा हूँ, मैं प्लान कर रहा हूँ कि S B T S T करूँगा एस बी आई लाइफ को और सेल करने वाला हूँ डाबर या बालकृष्ण इंडस्ट्री, दोनों में से किसी एक को मैं क्या करने वाला हूँ सोच रहा हूँ। अब मैं उस टाइम मैं भी ट्रेड नहीं ले रखा होता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं ट्रेड लेने के बाद आपको बोलता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है कि हाँ मुझे मैं प्लान कर रहा हूँ, फिर मैं देखते रहता हूँ, पाँच छः सात मिनट होती है, six six to seven minute में जैसे लगता है कि हाँ मुझे, मुझे पोजीशन ले लेना चाहिए, तो हम क्या करते हैं पोजीशन ले लेते हैं, अदरवाइज कभी कभी हम भी छोड़ देते हैं, ठीक है। तो हमने पोजीशन लिया था, देखो ऐसा भी नहीं है, मैंने पहले ही बोला ना आपको, ऐसा नहीं है, मैंने तीन बज के तेईस मिनट बोला है और देखो बालकृष्ण इंडस्ट्री को मैंने तीन ट्वेंटी नाइन फिफ्टी सिक्स, चार सेकेंड पहले मैंने बेचा है, चार सेकेंड पहले मैंने बेचा है, देखो इसको सेल किया है। तो कह सकते हैं इसका मतलब ये नहीं मैं प्लान कर रहा हूँ, अब ये छूट जाता छूट जाता मैं नहीं ट्रेड लेता उस टाइम, फिर मैं सिंपल सी बात है। मैंने किसको सेल करने को बोला था, डाबर को सेल करने को बोला था, डाबर शायद मैंने जल्दी ही सेल कर दिया था, दो लॉट लिया था ना उस टाइम। जी ये देखो ये रहा डाबर को, ये डाबर देखो, ये भी मैंने 28 पे यानी कि एक मिनट पहले मैंने इसको सेल किया था। मुझे लगा कि हाँ चलो सेल कर सकते हैं, कर दिया। मैंने बोला था S B I life, S B I life को बाई करना है, मुझे लगा था चार्ट पॉजिटिव है, एस बी आई लाइफ को मैंने दो लॉट लिया था शायद, हाँ जी उस दिन पे, हाँ दो लॉट लिया था, क्योंकि मुझे दो लॉट को हेज करना था ना। ध्यान से देखो मैंने दो सेल किया, देखो मैंने एक सेल किया था बालकृष्ण इंडस्ट्री, एक सेल किया था मैंने किसको, ये छोड़ दो, ये मॉर्निंग का एग्जिट वाला ट्रेड है, ये एग्जिट वाले ट्रेड को आपको नहीं देखना ये सब, ठीक है। ये बंधन बैंक ये सब, ये सब नहीं, ये सब भूल जाइए, ये मॉर्निंग में एग्जिट वाला ट्रेड है, ठीक है। वापस आइए, क्योंकि ये 22 को एग्जिट, ये स्क्रीनशॉट 22 का नहीं है, ट्वेंटी थर्ड का स्क्रीनशॉट है, तो ट्वेंटी थर्ड में आपको 22 का पोजीशन थोड़ा नहीं दिखेगा, 22 तो ये एग्जिट वाला ट्रेड होगा ना, जो पिछले दिन का बी टी एस टी होगा, उसको आपको नहीं देखना है। वापस आ जाइए, हम कहाँ थे अभी, हाँ जी ये देखो, तो मैंने दो लॉट ट्रेड सेल किया ना, सोच के देखो मैंने क्या बोला, मेरा स्ट्रेटेजी तो बैलेंस होनी चाहिए ना, मैं कैसे ट्रेड करता हूँ वो मैं बता रहा हूँ आपको, ऐसा नहीं कि मैंने बोल दिया ऐसे हवा में बोल दिया, मैं जो नॉर्मली करता हूँ वही मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ ना। ये देखो मैंने एक लॉट सेल किया, एक लॉट सेल किया, यानी कि दो पोजीशन हो गई मेरे नीचे की, तो दो पोजीशन ऊपर क्यों होनी चाहिए, चार होनी चाहिए ना मेरे ट्रेड। तो मैंने क्या किया, दो, मुझे लगा कि दो क्यों मैं एक स्टॉक, एक ही स्टॉक को दो में बना देता हूँ, मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस ज़्यादा था एस बी आई लाइफ पे इसकी वजह से, ठीक है। तो एस बी आई लाइफ को मैंने क्या किया, मैंने दो बाई कर लिया, दो लॉट, ठीक है। एक हमने लास्ट मोमेंट पे बाई किया, एक थोड़ा पहले ही कर चुके थे, जिस टाइम मार्केट में मूवमेंट हो रही थी उसी टाइम मैंने बाई कर लिया था। फिर अल्टीमेटली नेक्स्ट डे क्या होता है देखो, नेक्स्ट डे हमने इसमें ही प्रॉफिट में निकले, इसमें ही प्रॉफिट निकले, इसमें ही प्रॉफिट निकले। चलो मैं चार्ट दिखाता हूँ एक बार, ठीक है, कैसे मैंने लिया होगा, क्यों लिया होगा। मैं ट्वेंटी सेकंड का ट्रेड ले रहा हूँ, देखो ट्वेंटी सेकंड का ये हमारा जो है ना, ये सब तो आपको पता ही नहीं उस दिन पे। ये देखो निफ्टी का कैंडल रेट बन रहा है, पहले मुझे इंडिकेशन दे दिया कि थोड़ा सा क्या है रिस्क है, संभल जाओ, ठीक है, थोड़ा सा रिस्क है संभल जाओ। तो मुझे लगा नहीं मैं अब इंडिविजुअल एक स्टॉक ट्रेड नहीं लूँगा, और वैसे भी ओवरनाइट पोजीशन है, ओवरनाइट में तो कुछ भी हो सकता है, तो मैंने बोला चलो सेल करेंगे। ये देखो ये हमारा क्या कहते हैं एस बी आई लाइफ। मुझे एस बी आई लाइफ थोड़ा इसलिए अच्छा लग रहा था क्योंकि देखो एक रेसिस्टेंस बन रहा था यहाँ पे, देखो एक क्या होता है ये इधर ना पुराना नहीं, यहाँ पे रिसेंट जो बन रहे हैं ना, ये देखो ये जो इसका रेसिस्टेंस बन रहा था, इस रेसिस्टेंस के ऊपर का क्लोजिंग दे रहे, अच्छा सा ग्रीन कैंडल है, इसका वॉल्यूम भी अच्छा है, तो मुझे लगा कि ठीक ठाक है, पॉजिटिव बन सकता है, देखते हैं, ठीक है। अब होता क्या है, बहुत बार गैप अप तो हुई, गैप अप से तो खुली लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया, फिर इसको मूवमेंट होने में टाइम लग गया। अब उतना दिन तो हम वेट कर नहीं सकते और हमारा जो मैक्सिमम वेटिंग टाइम होता है फाइव मिनट का, हमें तो निकलना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, जितना मिला सो मॉर्निंग में फटाफट लेके निकल गए। तो हमने बहुत ज़्यादा कुछ नहीं मिल पाया, वैसे तो था ज़्यादा लेकिन हम ले, ले नहीं पाए थे, हमने सिर्फ सेवन थाउजेंड लेके एस बी आई लाइफ में निकल गए दो लॉट के, ठीक है। अब रहा बालकृष्ण इंडस्ट्री, चलो आके देखते हैं अगले, अगले वाले स्टॉक कौन सी था। ये देखो, ये है डाबर वाले, ठीक है। डाबर का कौन सी दिन है, ये ये कैंडल बन रहा है, ये कैंडल, इस कैंडल पे हम लोगों ने ट्रेड लिया था, इस कैंडल पे हमने ट्रेड लिया था। तो अगले दिन यहाँ पे तो देखो अच्छा खासा प्रॉफिट होता, लेकिन हम उतना तो होल्ड नहीं कर पाते, थोड़ा सा जो बना इस कैंडल में लेके निकल गए, ठीक है। अब हम आते हैं बालकृष्ण इंडस्ट्री के। देखिए बालकृष्ण इंडस्ट्री का ये दिन, ये जो था, ये अच्छा खासा एक मोमेंटम बन रही थी, यहाँ पे रेड कैंडल बनाया, ठीक है। रेड कैंडल के बेसिस पे हमने सेल किया, सेल किया, अगले दिन माइनस में रही भी, ठीक है। और हमें हमें तो इतना भी माइनस नीचे चला गया तो प्रॉफिट दे देगा। तो आप देख सकते हो कि हमने बालकृष्ण इंडस्ट्री में भी बट ज़्यादा नहीं ले पाए थे क्योंकि मैं जल्दी निकल गया था, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हमें ज़्यादा चाहिए भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये भी पॉजिटिव हो गए सब में, यानी कि प्लस में भी हमने कमा लिया, माइनस में भी कमा लिया। देखिए ध्यान से, जबकि हेज स्ट्रैटेजी था, अगर अनहोनी होता रात में, अगर कोई ऐसा बैड न्यूज आ जाता, तो बैड न्यूज अगर होती तो ये दोनों निगेटिव था मेरा, ध्यान से रखना है, ठीक है। ये मेरे को रुलाता कैसे, क्योंकि ये बड़ा पोजीशन हो गया, ये प्लस का पोजीशन था, अगर बैड न्यूज आता तो एकदम से माइनस जाती, ऐसा नहीं कि ऊपर चढ़ रह जाता, चाहे कितना भी पॉजिटिव मोमेंटम हो, कितना भी बड़ा ग्रीन कैंडल हो, वो आपका निगेटिव जाता ही जाता। उस केस में मैं बहुत बड़ा नुकसान में हो जाता, इतना बड़ा लॉस हो जाता कि शायद मुझे मार्केट से निकलना पड़ता, लेकिन बच जाता क्योंकि मेरा ये दोनों जो है मुझे बचाता, ठीक है। तो मैं अपने आप को ऐसे हेज करता हूँ ओवरनाइट पोजीशन को। आप लोग देखिए कैसे हेज करते हो, आप लोग भी बताइए। अगर कोई ऐसा हेजिंग का स्ट्रैटेजी होगा जो बहुत अच्छा लगेगा तो ज़रूर मैं आप लोग का भी अपनाऊंगा। लेकिन हाँ, मैं एक चीज़ बता दूँ, मेरा अपना खुद का एनालिसिस ऐसा ही कहता है कि ऐसा कोई स्ट्रैटेजी नहीं मिलेगा जिसमें, छोड़ो मुझे क्यों, मैं आप लोग बताइए, हम भी एनालाइज करेंगे, आप भी एनालाइज करिए। ऑप्शन ट्रेड करने वाले को स्ट्रेटेजी पर एनालाइज करना होता है, ठीक है। सिंपल सी यही था हमारा हेजिंग। उम्मीद करता हूँ आपको मैंने इन डेप्थ हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट देने की कोशिश किया है, कोई चीटिंग ना करके, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक पे। Take care, bye bye.